Hi everyone, welcome to SP Chemistry classes. आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाली हूँ एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जिसको आप बोलते हो reagent. What is a reagent? आपको पता है जब हम रिएक्शन कराते हैं तो रिएक्शन में एक रिएक्टेंट होता है। रिएक्टेंट को किसी एक मॉलिक्यूल से रिएक्शन कराई जाती है जिससे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। तो वो जो मॉलिक्यूल है जो उस रिएक्टेंट की पूरी प्रॉपर्टी को चेंज करने के लिए आ रहा है उसको आप क्या कहते हैं? रिएजेंट कहते हैं। अब जब तक हमें रिएजेंट के बारे में पता नहीं होता किसी भी रिएक्शंस को कराने में प्रॉब्लम जाता है। चाहे आप किसी ऑर्गेनिक के कोई भी बेसिक रिएक्शंस ले लीजिए या फिर आप कोई भी डिफिकल्ट टाइप का नेम रिएक्शन ले लो, जब तक आपको ये नहीं पता कि गिवन रिएजेंट का वर्क क्या है, वो कैसे वर्क करेगा, आप उसको करने में प्रॉब्लम करते हैं और आपको फिर लर्न करना पड़ता है, है ना, चीज़ों को बहुत ज़्यादा याद करना पड़ता है कि ये वाला नेम रिएक्शन है तो प्रोडक्ट यही बनेगा। जबकि मैं हमेशा से आपको बोलती हूँ कि किसी भी नेम रिएक्शन को याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रोडक्ट को देखें और प्रोडक्ट सॉरी आप रिएक्टेंट को देखें और रिएक्टेंट के साथ साथ रिएजेंट को देखें, दोनों के कॉम्बिनेशन को देख के आप बस मिक्सचर क्रिएट करो और अपने आप प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं लेक्चर। सबसे पहले तो आप डेफिनेशन देख लीजिए, what is the reagent. Reagent एक ऐसा सबस्ट्रेट, ऐसा मिक्सचर या आप बोल सकते हैं ऐसा मॉलिक्यूल है जो किसी सिस्टम में डालने से उसमें केमिकल रिएक्शंस को कराना स्टार्ट कर देता है और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। रिएजेंट को बेसिकली थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। ये है आपका सबसे पहले रिड्यूसिंग एजेंट जो रिडक्शन कराएगा किसी रिएक्शन में, फिर है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो ऑक्सीडाइज कराएगा रिएक्शंस को, और एक इंपॉर्टेंट रिएजेंट है जिसका बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगी मैं आपको, एक अलग से वीडियो बनाएंगे इसके बारे में, वो है ऑर्गेनोमेटेलिक रिएजेंट। तो आज जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाली हूँ जितने भी टाइप के आपके क्लास इलेवंथ से लेके graduation and post graduation MSc तक के, या आप CSIR NET दे रहे हो या आईआईटी जैम दे रहे हो, गेट दे रहे हैं, सारे में जितना भी रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ होता है, ठीक है, कौन कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ होता है, उसके वर्क क्या है, वो किसको रिड्यूस करता है, किसको रिड्यूस नहीं करता, ये सारी पढ़ेंगे आज हम इस वीडियो में। ठीक, what is the reducing agent? Reduction. Reduction का मतलब होता है addition of hydrogen, addition of electrons and removal of oxygen. इतना आपको पता है रेडॉक्स रिएक्शन से, राइट। रिडक्शन का मतलब होता है अपने आप में रिड्यूस होना। रिड्यूस होना मतलब इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना, हाइड्रोजन को लॉस करना, या फिर आप बोल सकते हैं ऑक्सीजन। रिडक्शन, अब आप क्या बोल रहे हैं, रिड्यूसिंग एजेंट। तो एजेंट, एजेंट जो टर्म है, एजेंट वो क्या होगा, काम को कराने वाला। मतलब रिड्यूसिंग एजेंट एक ऐसा एजेंट होता है जो रिएक्शन में जो सबस्ट्रेट है उसको रिड्यूस कर देगा। रिड्यूसिंग एजेंट एक ऐसा एजेंट है जो गिवन सबस्ट्रेट को रिड्यूस कर देगा एंड रिडक्शन वाले प्रोडक्ट को फॉर्म करेगा। अब क्योंकि वो रिड्यूस करा रहा है, सामने वाले पर्सन को वो रिड्यूस करा रहा है, तो सेल्फ क्या होगा, ऑक्सीडाइज्ड होगा। समझ आता है ये चीज़ें? तो आप सीधे सिंपल लैंग्वेज में आप इसे ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट एक ऐसा एजेंट होता है जो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, अपना इलेक्ट्रॉन को लॉस करके सेल्फ ऑक्सीडाइज हो जाता है, सेल्फ ऑक्सीडाइज हो जाता है, right. Loss of electron and get the oxidise self, but reaction में क्या कराता है? रिडक्शन रिएक्शन करवाता है। समझ आ गया? मैंने पहले भी बोला, दो तीन चीज़ों में ही याद कीजिए। रिड्यूसिंग एजेंट ऐसा एजेंट होता है जो या तो इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा या हाइड्रोजन को लॉस करेगा या फिर ऑक्सीजन को गेन करेगा। जैसे भी करके सेल्फ ऑक्सीडाइज होगा और सामने वाला जो सब्सटेंट है उसको क्या कराएगा, वो रिड्यूस कराएगा। ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट में बेसिकली हम जो पढ़ेंगे, जितने इंपॉर्टेंट रिडक्शन यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट है, ये सबके बारे में सेपरेटली स्टडी करेंगे अभी हम कि कौन किसको रिडक्शन कराता है, कहाँ पे कौन कैसा बिहेवियर करता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं जितने एग्जाम्पल देखे हैं ये हैं आपके hydride transfer reducing agent, hydrogen containing reducing agent भी बोलते हैं या बोल सकते हैं हाइड्राइड ट्रांसफर रिड्यूसिंग एजेंट। तो जो रिड्यूसिंग एजेंट है उसको हम टू कैटेगरीज में डिवाइड करके पढ़ेंगे। सबसे पहला आता है आपका nucleophilic hydride transfer reducing agent और दूसरा है electrophilic hydride transfer reducing agent. What is the nucleophilic hydride transfer reducing agent? तो आपको एक चीज़ समझ आता होगा, nucleophile. What is a nucleophile? Nucleophile nuclear loving group. Nuclear loving group मतलब पॉजिटिव चार्ज लविंग ग्रुप है ना। पॉजिटिव चार्ज लविंग ग्रुप है मतलब खुद के पास क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होंगे। तो यहाँ पे ये जितने भी टाइप के मैंने एग्जांपल लिख रखे हैं रिड्यूसिंग एजेंट के, ये सारे हाइड्राइड ट्रांसफर वाले रिड्यूसिंग एजेंट है। आपको देख के समझ आ रहा होगा, Lithium Aluminium Hydride दे रखा है मैंने, लिथियम टेट्रा हाइड्राइड एल्यूमिनेट बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे मैंने Lithium Aluminium Hydride दे रखा है, सोडियम बोरोहाइड्राइड, साथ ही आपका रेड एल्यूमिनियम, सुपर हाइड्राइड्स, DIBAL, ये सारे के सारे एक इंपॉर्टेंट रिड्यूसिंग एजेंट है जिसका एक एक्चुअल वर्क हमें समझ नहीं आता। वो सारी चीज़ें इसी वीडियो में हमें पढ़नी है। ये सारे कैसे रिएजेंट दिख रहे हैं आपको? हाइड्रोजन कंटेनिंग, और कौन से हैं? रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये हाइड्राइड ट्रांसफर करने वाले रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन ये किस टाइप का बिहेव करेंगे? एज ए न्यूक्लियोफाइल, मतलब यहाँ से जो हाइड्रोजन जाएगा वो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच होगा। ये सारे के सारे ग्रुप, यहाँ पे जितने भी ग्रुप दे रखे हैं हमने, ये सारे के सारे ग्रुप इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्रोजन को डोनेट करता है, है ना, इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्रोजन को डोनेट करता है। अब इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्रोजन को डोनेट करने वाले सारे ग्रुप हैं, तो क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच है तो ये कहाँ पे अटैक करना पसंद करेगा, कहाँ पे जाके अटैक करेगा? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर पे, जिसको आप क्या बोलते हो, न्यूक्लियस बोलते हो या न्यूक्लियाई बोलते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, सपोज मेरे पास कोई कार्बोनिल ग्रुप है, सी डबल बॉन्ड ओ ऐसे। अब आपको पता है ये सबके सब रिड्यूसिंग रिएजेंट जो कैसे हैं, हाइड्राइड ट्रांसफर ग्रुप है, रिडक्शन कराएगा, रिडक्शन कराएगा मतलब एडिशन ऑफ द हाइड्रोजन. तो जब ये हाइड्रोजन को ट्रांसफर करेंगे तो नेगेटिव हाइड्रोजन के फॉर्म में करेंगे और ये नेगेटिव हाइड्रोजन जाके कार्बन पर अटैक करेगा, क्योंकि कार्बन और ऑक्सीजन में किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है? ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन साइड पे तो आ गया है नेगेटिव चार्ज और कार्बन है अभी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो ये जब हाइड्राइड डोनेट करते हैं तो ये जो हाइड्रोजन है वो नेगेटिव चार्ज के साथ जाके अटैक करता है कार्बन सेंटर पे, या आप बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर पे जाके अटैक करेगा। तो एक तो ये चीज़ें समझ आ गया हमको, ठीक है। दूसरा जो हाइड्राइड ट्रांसफर Reducing Reagent मैं आपको पढ़ाऊंगी वो है कैसे, ये है लुईस बेस टाइप का, लुईस बेस टाइप का है, या आप बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, अपने आप में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। एग्जाम्पल देखो, A L H three, B H three, ये सब क्या लग रहे हैं, लुईस एसिड है। लुईस एसिड है मतलब ये कैसे है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो ये जब हाइड्रोजन डोनेट करते हैं तो वो हाइड्रोजन को एच नेगेटिव के फॉर्म में डोनेट नहीं करेंगे। ये क्या है, electrophilic reducing agent. Electrophilic reducing agent है। अगर इसी एजेंट की रिएक्शन हम इस कार्बोनिल से कराएं तो वो कुछ दूसरा ही तरह से, से इसे अटैच होगा। कैसे अटैच होगा देखिए, ये तो हो गया इसके केसेस, ये सारे हाइड्राइड ट्रांसफर है ना। इसके केसेस में ये होता क्या है, हमारे पास फर्दर एक कार्बोनिल ग्रुप है और इस कार्बोनिल ग्रुप से आपने रिएक्शन कराई किसी लुईस एसिड का, जिसको आप बोल रहे हो इलेक्ट्रोफिलिक Reducing Reagent. ये भी अभी भी एडिशन ही कराएगा हाइड्रोजन का, बट वो एडिशन अलग तरीके से होगा। अब यहाँ पे होता क्या है, ये ड्राइविंग फोर्स होता है, यहाँ पे आपके पास लोन पेयर है और स्लाइटली नेगेटिव चार्ज भी यहीं पे है। तो सबसे पहले तो ये जाके इसके साथ अटैक करता है, ये जाके इसके साथ पे अटैक करता है, तो जा करके यहाँ से हाइड्रोजन जो है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। दोनों में डिफरेंस है। यहाँ पे हाइड्रोजन जाके अटैक कर रहा था इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर पे, इसलिए आप इसको बोलते हो इलेक्ट्रोफिलिक, सॉरी न्यूक्लियोफिलिक। यहाँ पे हाइड्रोजन जाके अटैक कर रहा था किसी न्यूक्लियोफाइल पे, न्यूक्लियर लविंग ग्रुप था ये, इसलिए आप इसको बोल रहे थे क्या, न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर। और ये इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन लविंग ग्रुप है। इतनी चीज़ें समझ आती है, है ना। अब मैं क्या करूँगी आपको एक एक का इंपॉर्टेंस कि किसको किसको ये रिडक्शन करता है, किसको रिडक्शन नहीं कराता, क्योंकि जब आप ट्वेल्थ क्लास में होते हो तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है, है ना। आप चीज़ों को समझ नहीं पाते, फिर कंटिन्यू लर्न करना स्टार्ट कर देते हो और ये रिएजेंट देंगे तो ये प्रोडक्ट बना देंगे, पर वैसा है नहीं। अगर आप सीक्वेंस में इन सब के इंपॉर्टेंस जान लें तो इस रिएजेंट को देखते ही आप किसी भी रिएक्शन को करा पाएंगे। स्टार्ट कर रही हूँ मैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे क्या, lithium hydrogen, lithium aluminium hydride, जिसको आप बोल सकते हैं lithium tetrahydrogen aluminate ion. Start कर रही हूँ। ये कलरलेस है, वाटर में सोल्यूबल है, कलरलेस है, रिडक्शन का प्रोसीजर कराता है। मैकेनिज्म मेन है जिसमें फोकस करते हैं। आपने क्या किया, कोई भी एक कार्बोनिल ग्रुप ले लिया एज ए रिएक्टेंट। जैसे आपने कोई कार्बोनिल ग्रुप लिया रिएक्टेंट, किसके प्रेजेंस में, Lithium Aluminium Hydride के प्रेजेंस में, ये चेंज हो जाता है, हाइड्रोजन का एडिशन हो जाता है। बस इसी को बोलते हो आप। ये प्रोसेस क्या हुआ, addition of hydrogen. Addition of hydrogen मतलब क्या हुआ, रिडक्शन, है ना। कार्बोनिल ग्रुप का रिडक्शन हो गया और कार्बोनिल से क्या फॉर्म हो गया है आपका, अल्कोहल।
कार्बोनिल से अल्कोहल का फॉर्म होना मतलब रिडक्शन, और रिडक्शन किसके प्रेजेंस में हो रहा है? एक न्यूक्लियोफिलिक रिड्यूसिंग एजेंट के प्रेजेंस में। मैकेनिज्म की बात करूँ तो आप देखेंगे कि मैकेनिज्म होता कैसे है, वन बाय वन समझते हैं। सबसे पहले हमारे पास है रिएजेंट। इस रिएजेंट को आप ओपन करके लिखेंगे तो ये कुछ ऐसा लिख दिखेगा आपको, टेट्राहाइड्रो, टेट्राहाइड्रो है ना, टेट्राहाइड्रो ग्रुप है इसके पास। Due to the tetrahydro group ये नेगेटिव चार्ज है और लिथियम इसको पॉजिटिव चार्ज से बैलेंस कर रहा है इसके चार्ज को। स्टार्ट रिएक्शन कुछ ऐसे होता है कि हमारे पास है कार्बोनिल ग्रुप, इस कार्बोनिल ग्रुप में एक न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है और एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है। न्यूक्लियोफिलिक सेंटर जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, क्योंकि आपको पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी ज़्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन स्विच कर जाएगा। ये एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, इलेक्ट्रोफिलिक है, है ना, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए। और ये जो हमारा आ रहा है वो क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। न्यूक्लियोफाइल मतलब इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। तो यहाँ से एक हाइड्राइड आयन जाता है और जाके यहाँ अटैक करता है। अब ये हाइड्राइड कैसे जा रहा है, इसके पास तो नेगेटिव चार्ज है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन रिच है। इलेक्ट्रॉन रिच है तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो एज ए नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में यहाँ से जाएगा और नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में जा रहा है, इसलिए ये कहाँ पे अटैक करेगा, किसी इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे जाके अटैक करेगा। जैसे इसने इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे जाके अटैक किया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, मतलब ये नेगेटिव चार्ज हो गया और ये नेगेटिव चार्ज के साथ इसके साथ अटैच हो जाता है। इस रिएक्शन को अगर हम देखें तो ये कुछ ऐसे होगा कि हमारा ये जो हाइड्रोजन है वो गया यहाँ, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ, और ये नेगेटिव चार्ज फर्दर इसी से रिएक्शन कर लेगा, आके अटैच हो जाएगा। क्योंकि जैसे ही हाइड्राइड आयन गया यहाँ, इसने क्या किया, एच नेगेटिव के फॉर्म में हाइड्रोजन को निकाला है। ये एच नेगेटिव के फॉर्म में हाइड्रोजन को निकाल रहा है, इसका मतलब अब ये कैसा हो गया, कैसा स्पीसीज बन गया है, Lewis acid, electron deficient, six electron species, right. Aluminium का थ्री इलेक्ट्रॉन और one two three six electron species. Six electron species को आप क्या बोलते हैं, लुईस एसिड। अब लुईस एसिड के जैसा बिहेव कर रहा है। लुईस एसिड का वर्क क्या होता है, इलेक्ट्रॉन गेन करना या वैसे स्पीसीज से जाके अटैच हो जाना जिसके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है। तो अब ये जो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा वाला ग्रुप है ये आके इससे अटैक करेगा, ठीक है। ओवरऑल रिएक्शंस में कुछ ऐसे होगा कि हमारा कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बोनिल ग्रुप में एक हाइड्रोजन आके तो अटैच हो गया कार्बन के साथ, तो ये हो गया आपके पास कार्बन के साथ एक ग्रुप अटैच हुआ जिसको आप बोल रहे हो हाइड्रोजन, और यहाँ से ऑक्सीजन, और इस ऑक्सीजन बाइंडिंग कर लेगा ये ऑक्सीजन किसके साथ में, एल्यूमिनियम हाइड्राइड्स के साथ। तो ये होता है आपका प्रोसीजर। फर्स्ट स्टेप, चीज़ें समझ आ रहा होगा क्या हो रहा है ना। यहाँ पे रिएक्शंस को स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं हम, न्यूक्लियोफाइल आके अटैक कर रहे हैं, न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है आके, इसलिए आप इसको बोलते हो न्यूक्लियोफिलिक इसलिए आप इसको बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएजेंट, क्योंकि एज ए न्यूक्लियोफाइल हाइड्राइड जा रहा है, है ना। अब ये हाइड्रोजन आके अटैक किया कार्बन पे, यहाँ से ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, और ये ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज जो था वो एल्यूमिनियम से जाके अटैच हो गया, क्योंकि अभी एल्यूमिनियम हाइड्राइड ट्रांसफर करने के बाद तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया था। तो ये चीज़ें हुई, इतनी चीज़ें, ठीक है। अब होता क्या है, ये रिएक्शन कंटिन्यूसली होते जाता है, क्योंकि इसके पास कितना हाइड्रोजन है, इसके पास टोटल थ्री हाइड्रोजन अभी भी बचे हैं, तो ये कंटिन्यू रिडक्शन करा सकता है। तो ये रिएक्शन कंटिन्यू होगा आगे, और आगे के रिएक्शंस में फिर से एक कार्बोनिल आयन आप इसमें डालोगे, सी डबल बॉन्ड ओ, एक कार्बोनिल आयन आप इसमें डालेंगे। फर्दर ये आके इसके साथ अटैक करेगा, ये निगेटिव चार्ज इधर जाएगा और वही चीज़ें वापस से ऑक्सीजन आके उसके साथ अटैच हो जाएगा। मतलब ये एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम से अब ओनली टू हाइड्रोजन ही बचे हैं और एल्यूमिनियम से अटैच हो गया two units of, two units of C H three group, दो यूनिट्स है ना, या आप बोल सकते हैं सी एच ग्रुप और इसके साथ ऐसा ये टू यूनिट आके अटैच हो गया। ये रिएक्शन कंटिन्यू चलते रहेगा, ये रिएक्शन कंटिन्यू चलते रहेगा जब तक सारे हाइड्राइड्स कंप्लीट ना हो जाए। एंड लास्ट में आप बोल सकते हैं कि यहाँ पे कार्बोनिल के सी एच ऑक्सीजन और एल्यूमिनियम रह जाता है ऐसे, और ये पूरे फोर यूनिट्स, फोर यूनिट अटैच हो जाएगा, क्योंकि देखो फर्स्ट स्टेप में एक कार्बोनिल आया, वन यूनिट और कार्बोनिल, सेकेंड स्टेप में फिर से दूसरा कार्बोनिल आ रहा है, ऐसे करते करते फोर कार्बोनिल्स को ये रिड्यूस कर देगा। एंड रिडक्शन के बाद कुछ ऐसा फॉर्म होगा। इतना करने के बाद अब मुझे इसे अलग करनी है, तो अलग करने के लिए हम रिएक्शन में क्या करा देते हैं, hydrolysis, C H three O positive hydrolysis से रिएक्शन कराते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे हाइड्रोलाइसिस लिख के दिया है। ये हाइड्रोलाइसिस आप कराएंगी तो क्या बनेगा, हाइड्रोलाइसिस करा रहे हैं, नॉर्मल वाटर से रिएक्शन करा रहे हैं, तो वाटर में एक H प्लस होता है और एक ओ एच नेगेटिव होता है, तो ये जो ओ एच नेगेटिव है वो इस एल्यूमिनियम के पॉजिटिव साइड्स पे जाके अटैक कर लेगा और साथ ही आपके ये जो H प्लस है वो इसके साथ अटैच होगा। तो ओवरऑल हमारा अल्कोहल का फॉर्मेशन हो गया, जिसको आप बोल सकते हैं सी एच और यहाँ पे ओ था, ये दोनों बॉन्ड को ब्रेक कीजिए, बॉन्ड ब्रेक करने से ये नेगेटिव चार्ज, ये पॉजिटिव चार्ज, तो नेगेटिव साइड पे जाएगा H plus, H plus negative sides पे गया, इसलिए यहाँ पे अल्कोहल का फॉर्मेशन हो गया और ये बन गया प्रोडक्ट्स। चीज़ें समझ आ रहा है? अकेले दोनों हाइड्रोजन इसने ट्रांसफर नहीं किया, ये हमेशा वन हाइड्रोजन ही ट्रांसफर कर रहा है रिएक्शन में। दूसरा वाला जो हाइड्रोजन है वो कहाँ से आ रहा है, वाटर से, जब हम उसको हाइड्रोलाइसिस करा रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको इंपॉर्टेंस रखता है, इसलिए मैकेनिज्म को सीखना ज़रूरी होता है। क्लास ट्वेल्थ तक के आप ना मैकेनिज्म को बहुत इग्नोर करते हैं, आपको लगता है जस्ट रिएक्शन हमने मेमोराइज कर लिया, इसे हम प्रोडक्ट बना देंगे। लेकिन अगर वही चीज़ स्टेटमेंट के फॉर्म में आ जाए क्वेश्चन, अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दे रहे हैं जिसमें नीट एंड जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो या जैम गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वहाँ पे वो स्टेटमेंट फॉर्म में आ जाएगा कि ठीक है एल्यूमिनियम हाइड्राइड आपने लिया, उससे रिडक्शन करा दिया कार्बोनिल ग्रुप को, तो जो दो हाइड्रोजन गया है क्या वो दोनों ही हाइड्रोजन इसी ने ट्रांसफ़र किया, तो वहाँ पे तो कन्फ्यूज़न आएगा। तो मैकेनिज्म से हमें समझ आता है कि इसका जो एक हाइड्रोजन होता है, ये वाला हाइड्रोजन, ये वाला जो हाइड्रोजन है जो कहाँ पे अटैच हुआ है, कार्बन के पास। आप ना यहीं से समझा करो इस चीज़ को कि यहाँ से ये नेगेटिव साइड्स होंगे और ये पॉजिटिव साइड्स होगा, क्योंकि ये जो है ये एक न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर ग्रुप है, मतलब यहाँ से जो हाइड्राइड जाएगा वो नेगेटिव साइड्स पे जाएगा, नेगेटिव के फॉर्म में जाएगा। अब क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच है, न्यूक्लियोफाइल है, तो ये न्यूक्लियोफाइल हमेशा कहाँ पे जाके अटैक करेगा, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है। तो ये वाला जो आपका हाइड्रोजन है ये आया कहाँ से, Lithium Aluminium Hydride से। ये वाला कहाँ से आया है, फ्रॉम Lithium Aluminium Hydride. और ये जो हाइड्रोजन आया वो आया आपका फ्रॉम वाटर। तो ये चीज़ें मैकेनिज्म को देखने के बाद आपको क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो ये सारा एक इन्फॉर्मेशन था बेसिकली कि ये करता क्या है। वैसे तो आपको समझ आ गया रिडक्शन है, रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ कर रहे हैं, पर रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा यूज़ कर रहे हो आप, एक nucleophilic hydride transfer reducing agent. ये चीज़ें आपके ब्रेन में आ जाना चाहिए। तो ये एक nucleophilic hydride transfer reducing agent है। यहाँ पे हाइड्रोजन जाता है एज ए न्यूक्लियोफाइल, और न्यूक्लियोफाइल जाता है तो वो हमेशा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर पे जाके ही अटैक करेगा। इतनी चीज़ें समझ आता है, ये है आपका मैकेनिज्म, ठीक है। अल्कोहल का फॉर्मेशन हुआ, ये तो था मैकेनिज्म। अब हम बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशंस के। तो जैसे कि आपको समझ आ रहा है कि ये क्या कराता है, रिडक्शन कराता है। तो कौन कौन सा ग्रुप है जिसको ये रिडक्शन कराता है और किस प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है, वो सीधे एक साथ मैंने लिख रखा है, है ना। इससे क्या होगा, आपको याद करने में हेल्प मिल जाएगा, आप लर्न कर पाएंगे कि करता क्या है। आपने अगर किसी एल्डिहाइड की रिएक्शन करा दिया है एल्यूमिनियम हाइड्राइड से, आपने एल्डिहाइड की रिएक्शंस करा दिया किससे, lithium aluminium hydride in the presence of water, या बोल सकते हो हाइड्रोलाइसिस कराया तो, और साथ ही कीटोन एसिड ले लीजिए, एस्टर, एस्टर भी ले सकते हैं, anhydrides, epoxide ring. Epoxide ring क्या होता है, ऑक्सीजन में ऐसे ट्रिपल ये साइक्लिक रिंग, अपॉक्साइड रिंग हो गया, एस्टर हो गया। एस्टर क्या होता है आपका, आर सी ओ ओ आर, इसको आप बोलते हो एस्टर। कोई एसिडिक ग्रुप है, एपॉक्साइड है, ओजोमाइड या एसिड एल्डिहाइड, कोई भी ग्रुप ले लो, ये सारे ही ग्रुप को एक साथ कन्वर्ट कर देता है किसमें, अल्कोहल में। जैसे आपने देखा यहाँ पे अल्कोहल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहा था, मैंने क्या ले लिया था, कार्बोनिल ग्रुप लिया था। ये एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है। तो मैकेनिज्म आपको समझ आ गया है, ये भी चीज़ें समझ आ गया कि ये करता क्या है, रिडक्शन कराता है। तो आप सीधे से नोट कर लीजिए कि ये सारे इसके एप्लीकेशन है। ये कोई भी रिंग को दे दे वो रिएक्शंस में, ये सब ही रिएक्शंस को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, और रिड्यूस करके अल्कोहल का फॉर्मेशन करता है, ओ एच अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा। समझ आता है कि ये फंक्शनल ग्रुप को कम्प्लीटली चेंज कर दे रहा है, है ना। रिएजेंट का काम ही यही है। रिएजेंट को जब आप किसी रिएक्टेंट में डालते हैं तो पहले जो फंक्शनल ग्रुप है उसको चेंज करके न्यू फंक्शनल ग्रुप को जनरेट करता है। यहाँ पे पहले फंक्शनल ग्रुप में एल्डिहाइड था, कीटोन था, एसिड था, एस्टर था, ये सबको ये रिड्यूस करके अल्कोहल का फॉर्मेशन कर सकता है। तो ये तो हो गया इसका फर्स्ट एप्लीकेशन। एक दो और रिएक्शन करके देखते हैं जिससे आपको समझ आ जाए कि कैसे करेगा, किस टाइप का प्रोडक्ट बनाता है।
Second hydride transfer reducing agent जो अभी भी कैसा है, न्यूक्लियोफिलिक है, उसकी स्टडी करते हैं। कौन सा? Sodium borohydride. Sodium borohydride को आप ये भी बोल सकते हैं क्या, जैसे कि आप आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर करते हैं तो बेसिकली क्या करेंगे, sodium tetrahydroborate ion, sodium tetrahydroborane ion, ठीक है, ये भी बोल सकते हैं आप। अगर मैं दोनों के कंपैरिजन करूं, जैसे पहले हमने कौन सा पढ़ा था, Lithium Aluminium Hydride और ये सोडियम बोरोहाइड्राइड, दोनों के कंपैरिजन करते हैं तो रिएक्टिविटी की बात करें तो रिएक्टिविटी इसकी थोड़ी कम होती है एज कंपेयर टू, इसलिए मैंने जो एप्लीकेशन को लिस्टिंग कराई है उसमें ये इन्हीं ग्रुप को ही हाइड वो करेगा, रिड्यूस करेगा, ठीक है। आपने थोड़ी देर पहले देखा किसके बारे में, lithium aluminium hydride. Lithium aluminium hydride में मैंने बहुत सारे ही ग्रुप्स लिखे थे और वो सारे के सारे ग्रुप को रिड्यूस करा दे रहा था एंड रिडक्शन के बाद अल्कोहल का फॉर्मेशन कर रहा था। साथ ही लिस्ट ऑफ का वो नाइट्रो ग्रुप, नाइट्रो ग्रुप को कन्वर्ट कर देता था किसमें, अमीन ग्रुप में। ये सारे को रिडक्शन नहीं कराता, इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी कम है पर इसकी सेलेक्टिविटी ज़्यादा है। अब रिएक्टिविटी कम होने का रीज़न क्या है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो हाइड्रोजन है ए एल के साथ अटैच है, पहले जो लिखे लिखे थे उसमें, है ना, और ये वाला जो हाइड्रोजन है वो किससे अटैच है, बी से अटैच है। अब क्या होगा, दोनों में ज़्यादा अच्छा बॉन्ड कौन सा है, बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करें तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आपको कौन सा दिख रहा है, एल्यूमिनियम साइज में थोड़ा बड़ा है, हाइड्रोजन छोटा है। साइज में एक मॉलिक्यूल, एक, एक एलिमेंट बड़ा है और एक छोटा है, तो उन दोनों के बीच ओवरलैपिंग अच्छे से नहीं होगा। मतलब आप बोल सकते हैं अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करें तो बॉन्ड स्ट्रेंथ इसकी ज़्यादा अच्छी है, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि दोनों ऑलमोस्ट सेम साइज़ के हैं, सेम साइज़ के कारण इनकी जो बॉन्डिंग है, ओवरलैपिंग, वो अच्छा होगा। यहाँ पे एल्यूमिनियम बड़ा साइज़ का है और हाइड्रोजन छोटा साइज़ का, तो जो ओवरलैपिंग वाला एरिया है वो छोटा कम हो जाता है। तो बॉन्डिंग अगर मैं बात करूँ, बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करूँ, तो इसका बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है। स्ट्रॉन्गर बॉन्ड के कारण ये ईजिली रिलीज़ नहीं करता हाइड्रोजन को, क्योंकि ये ईजिली हाइड्रोजन को रिलीज़ नहीं करता, इसलिए बोल सकते हैं कि इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी कम होती है। किसके कंपैरिजन में, Lithium Aluminium Hydride के कंपैरिजन में। एक चीज़ें आपको ये चीज़ें समझ आ गया। सेकंड मैंने लिखा है कि जो हमारा सोडियम बोरोहाइड्राइड है उसका यूज़ किया जाता है बेसिकली एक्वस मीडियम में, और साथ ही कुछ और भी सॉल्वेंट है जो इसके लिए यूज़ करते हैं, एक है ईथर और एक क्लोरोफॉर्म। अब एक चीज़ें जो आपको नोट करने वाली बात है वो क्या है, पहले जो रिएक्शंस देखा था आपने उसमें क्या था, एस्टर को भी वो रिडक्शन करा देता था, है ना। Lithium Aluminium Hydride एस्टर को रिड्यूस कराता था और एस्टर को रिड्यूस करा करके किसका फॉर्मेशन कर रहा था, वो किसी अल्कोहल का फॉर्मेशन कर रहा था। इसके केसेस में जो सोडियम बोरोहाइड्राइड है वो एस्टर से डायरेक्ट रिएक्शन नहीं करता, सिर्फ आप एस्टर ले लिए और एस्टर की रिएक्शन करा रहे हो सोडियम बोरोहाइड्राइड से, तो यहाँ पे नो रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन नहीं होगा।
ये इसको रिड्यूस नहीं कराता। But in the presence of iodine, I two का जैसे ही प्रेजेंस आएगा ये इससे रिएक्शन कर लेगा और रिएक्शन करके अल्कोहल का फॉर्मेशन करता है, रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करके अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, हर जगह आपको नहीं करानी है, कुछ कुछ पॉइंट है जिसे बस नोट करनी है, उसके बाद आपका काम बन जाने वाला है, है ना। रिएक्शन में अगर Sodium Boro Hydride दे रखा है, मतलब बेसिकली आप इसी को देख लीजिए, एक तो हमने क्या कहा आयोडीन के प्रेजेंस में ये रिएक्शन कराता है और यहीं पे आपको ऐसे दे दिया है Lithium Aluminium Hydride जो अकेले है, Lithium Aluminium Hydride, तो आप तुरंत ही करा देंगे क्योंकि आपको पता है इसके लिए किसी की प्रेजेंस की ज़रूरत नहीं है, ये स्ट्रॉन्ग है, करा देता है इसको रिडक्शन, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको चीज़ें समझ आती है। अब इसके एप्लीकेशन की बात कर ले तो जैसे पहले देखा था कौन कौन सा ग्रुप है जिसको ये अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा, वो मैंने यहाँ पर लिस्ट कर रखा है। सारे ग्रुप को नहीं करता, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, वो ज़्यादा अच्छे से कर पा रहा था। तो ये हमारे ओल्ड फंक्शनल ग्रुप है जो लिख रखे हैं, इस सबकी रिएक्शन आप करा दीजिए, इन सबको रिड्यूस करा दो आप किससे, सोडियम बोरोहाइड्राइड से। सोडियम बोरोहाइड्राइड से जब इनकी रिएक्शन कराएंगे तो सारे के सारे रिड्यूस हो जाएंगे और रिड्यूस होके अल्कोहल का फॉर्मेशन करेंगे, अल्कोहल का फॉर्मेशन करेंगे। इमीन और azide, only imine and azide है, इसको भी रिडक्शन करके ये क्या करता है, अमीन का फॉर्मेशन कराता है, अमीन का एन एच टू, अमीन का फॉर्मेशन कराएगा। तो ये तो हुआ इसके एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के साथ साथ बेसिक इंफॉर्मेशन सोडियम बोरोहाइड्राइड, ठीक है। अपन कुछ रिएक्शंस करके देख लेते हैं, एक दो रिएक्शन करके देखते हैं जिससे ये भी हमारे एकदम नेचर में आ जाएगा, ब्रेन में फिट हो जाएगा कि ये करता क्या है। कंपेरेटिवली स्टडी करो, दोनों का वर्क सेम है पर वो सारे के सारे बहुत सारे ग्रुप को रिड्यूस कराता था, ये थोड़े सेलेक्टिव ग्रुप को ही रिड्यूस कराता है। कुछ रिएक्शंस करा के देखते हैं इसमें। यहाँ पे मैंने कुछ रिएक्शन लिख रखे हैं जिसमें हम प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कैसे ये रिडक्शन कराता है। मैंने पहले ही आपको बता दिया, जितने भी कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है उसको ब्रेक करके उसको रिड्यूस करा देगा, ये सारे उसी के एग्जाम्पल है। इसके साथ ही मैं आपको और भी इसके एप्लीकेशन बताऊंगी नाइट्रो ग्रुप्स में, मतलब नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स को ये कैसे रिड्यूस कराता है, एक साथ में हो जाएगा आपका, है ना। ये जो मैंने लिख रखा है उसी को ही हम प्रैक्टिस करके देखते हैं कि ये कैसे रिड्यूस कराता है। सबसे पहले मैंने ले लिया है क्या, एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड ले लिया है। कार्बोक्सिलिक एसिड से जब ये Lithium Aluminium Hydride रिएक्शन करता है in the presence of hydrolysis या वाटर, तो ये क्या फॉर्म करेगा, कुछ नहीं, कार्बन डबल बॉन्ड्स को ये क्या करा देगा, रिड्यूस करा देगा। कार्बन डबल बॉन्ड को रिड्यूस कराएगा और ये फॉर्म करता है R C H two O H, इसका फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। एक चीज़ ये समझ आ गया। सेकेंड चीज़, यहाँ पे मैंने क्या दे रखा है, एस्टर ग्रुप मैंने लिख रखा है ना, एस्टर को भी अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा, अल्कोहल में कन्वर्ट कर दिया, एसिड को कन्वर्ट करता है अल्कोहल में। ये मैंने लिख रखा है एस्टर ग्रुप। एस्टर ग्रुप क्या होता है, R C O O R, ester group है, उसको भी अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा। अब ये कैसे करेगा रिएक्शंस में, ये हो गया आपका सी एच टू और यहाँ पे ओ आर और यहाँ पे ये एक्चुअल में बनाता क्या है ओ एच। इसको हटा दीजिए, ये साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में फॉर्म होगा। एक्चुअल में इसका काम ही है अल्कोहल बनाना, तो अल्कोहल का ही फॉर्मेशन करेगा। अब ये what is this, ये है क्या, एनहाइड्राइड। आपको ये चीज़ें समझ आता है, एनहाइड्राइड है ये, है ना। मतलब कोई भी एक ग्रुप रहे, एसिड ग्रुप, दूसरा एसिड ग्रुप, वो ऑक्सीजन से अटैच रहे, इसको आप बोलते हो एनहाइड्राइड। एनहाइड्राइड को भी रिड्यूस करता है एंड रिडक्शन के बाद ये वाली बॉन्ड को ब्रेक करेगा, ये वाले बॉन्ड्स को ब्रेक करेगा और आफ्टर रिडक्शन ये फॉर्म करेगा अल्कोहल का। यहाँ से एक यूनिट अल्कोहल फॉर्म हो जाता है, ये वाले से कार्बन डबल बॉन्ड है, यहाँ पे हाइड्रोजन डालेगा और साथ ही ऑक्सीजन। ये वाला जो ग्रुप है उसको भी रिडक्शन कराएगा सी एच टू ओ एच। तो टू यूनिट्स अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा जब वो किसी एनहाइड्राइड को रिड्यूस करेगा। तो आप देख रहे हैं सारे रिएक्शंस में अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देनी है, दैट्स इट। कितना ईजी हो गया बताओ। ऐसे में ना आप अलग अलग जब पढ़ते हो तो कंफ्यूजन क्रिएट होता है। एक साथ ही चीज़ों को याद करो। एल्डिहाइड दिया है, एस्टर दिया है, एसिड्स दिया है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, या फिर हमारे पास एपॉक्साइड रिंग है, एपॉक्साइड रिंग है, एसिड हैलाइड्स है। ये सारे के सारे रिएक्शंस में जैसे ही हम रिडक्शन कराते हैं Lithium Aluminium Hydride से, सारे के सारे एक ही प्रोडक्ट देगा, वो है अल्कोहल। आपको बनाने आना चाहिए, उसके बाद आपके रिएक्शन जो है वो बन जाते हैं। ठीक है, ये ये क्या है, what is this, ये जो स्ट्रक्चर मैंने बना दिया है इसको आप क्या बोलते हैं? ये जो स्ट्रक्चर है ये है आपका लैक्टोन साइक्लिक एस्टर। ये क्या है, लैक्टोन साइक्लिक एस्टर बोलते हैं इसको। लैक्टोन के भी जब हम रिडक्शन कराते हैं Lithium Aluminium Hydride से वाटर के प्रेजेंस में, तो ये इसे रिडक्शन करेगा और रिडक्शन करके अभी भी अल्कोहल का ही फॉर्मेशन होगा। चीज़ें समझ आ रही है? स्ट्रक्चर बना के आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि किस टाइप का स्ट्रक्चर इसका बनेगा। एक्चुअल में ये वाली बॉन्ड ब्रेक होगा जैसे मैंने पहले भी किया था, और जैसे ये बॉन्ड ब्रेक होता है आप देख पा रहे हो यहाँ से ओ एच, वन ओ एच यहाँ पे बनेगा और एक ओ एच यहाँ पे बनता है, और यहाँ पे जो सी था वो भी रिड्यूस होके सी एच टू। और ये चीज़ें भी आपको पता है कि ये एक्चुअल में रिएक्शन कहाँ पे कर रहा है, मतलब यहाँ से जो हाइड्राइड आयन आएगा, मैकेनिज्म भी देखें थोड़ा, ये जो नेगेटिव चार्ज आएगा वो कहाँ पे अटैक कर सकता है। नो डाउट आपको पता है ये नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में आ रहा है तो उसी कार्बन पे जाके अटैक करेगा जो कैसा है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो ये वाला कार्बन आपका इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और ये इलेक्ट्रॉन रिच, तो ये पहले आके यहीं पे अटैक करेगा, ये यहाँ पे नेगेटिव चार्ज जाएगा और नेगेटिव चार्ज जाके रिएक्शंस को प्रोसीड्स कराएगा। मतलब आप ये चीज़ें समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो हाइड्रोजन आ रहा है वो वाटर का हाइड्रोजन है और ये जो कार्बन पे अटैच हाइड्रोजन है वही है आपका, ये यहाँ से गया हाइड्रोजन।
इतनी चीज़ें समझ आता है और ये आपको प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा। सेम चीज़ें अपॉक्साइड रिंग। अपॉक्साइड रिंग किसको बोलते हैं? थ्री मेंबर रिंग में ऑक्सीजन ग्रुप है अगर अटैच, उसको आप बोलोगे अपॉक्साइड रिंग। अपॉक्साइड रिंग को भी ये ओपन कर देता है और ओपन करके कुछ ऐसे अल्कोहल का फॉर्मेशन करता है। That's it. ये सारे बन गए आपके प्रोडक्ट। इजी हो गया। अब जैसे हमने देखा कि ये जो है वो जितने भी carbon double bond oxygen group है उसको रिड्यूस करा रहा था, उसी फॉर्म में हम देख लेते हैं नाइट्रो, नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्रुप को भी ये रिडक्शन कराता है और कौन से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। कार्बोनिल ग्रुप या फिर carbon containing group, carbon oxygen groups को रिडक्शन करा करके किसमें चेंज कर रहा था, अल्कोहल में कन्वर्ट कर रहा था। ठीक है, बिल्कुल उसी वे में हम लोग पढ़ लेते हैं जितने भी नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्रुप है उसको भी कन्वर्ट कर देता है, उसका भी रिडक्शन करा देता है। जैसे हमारे पास है नाइट्रो ग्रुप, ये सारा एप्लीकेशन है इसका। नाइट्रो ग्रुप है, साइनो ग्रुप है, इमाइन ग्रुप, अमाइड ग्रुप, ठीक है, अमाइड ग्रुप है, लैक्टम है, अजाइड ग्रुप, एजो ग्रुप या ऑक्सीन ग्रुप, ये सारे के सारे ग्रुप से जब आप रिएक्शंस कराते हैं, किसके रिएक्शन कराते हैं, एक हाइड्राइड ट्रांसफर Reducing Agent जो एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव करता है, उसके आप रिएक्शन कराते हैं Lithium Aluminium Hydride और साथ ही हाइड्रोलाइसिस। तो ये सब सारे नाइट्रोजन ग्रुप को या नाइट्रोजन कंटेनिंग जो ग्रुप है उसको चेंज कर देता है। किस में चेंज करता है, अमीन में। मतलब नाइट्रोजन जो ग्रुप है जो पहले ऑक्सीजन से अटैच था या फिर मल्टीपल बॉन्ड से अटैच था, उसको ये कन्वर्ट कर देता है एन एच टू, रिडक्शन करा देता है। ठीक है, तो ये चीज़ें फिर से आपको सीक्वेंस में लर्न हो जाएंगी। जितने भी नाइट्रोजन ग्रुप है वो सबको भी आपको हाइड्रोलाइज करा देनी है या फिर आप बोल सकते हैं रिडक्शन करा देनी है। ठीक है, एक रिएक्शंस करके आपको दिखाती हूँ। जैसे हमारे पास ये नाइट्रो ग्रुप है, आपने यहाँ पे एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाला, Lithium Aluminium Hydride डाला, थ्री एच थ्री करेगा क्या, जस्ट एमीन का फॉर्मेशन कराएगा, तो सीधे प्रोडक्ट बना लीजिए एन एच टू बन गया, प्राइमरी अमीन प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो गया। वैसे ही साइनाइड ग्रुप दे रखा है, साइनाइड ग्रुप को भी रिड्यूस करेगा, ये मल्टीपल बॉन्ड्स को वो रिडक्शन कर देता है, एडिशन हाइड्रोजन का कराता है, और यहाँ पे भी आपके C H two N N H two amine का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, ये भी प्राइमरी अमीन है, एक ही कार्बन से अटैच है नाइट्रोजन। कंटिन्यूसली ये सारे रिएक्शन होते जाएंगे, सेम ही प्रोडक्ट फॉर्म होगा अमीन, इसलिए मैंने यहाँ पे पहले ही आपको एप्लीकेशन में लिख रखा है। तो ये चीज़ें आपको समझ आता है। ये हमारा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड्स के कंप्लीट एप्लीकेशन हो जाते हैं। थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया था मैंने और साथ ही मैकेनिज्म बताया था कि ये किस टाइप से हाइड्रोजन को डोनेट करता है, है ना। हाइड्रोजन को कैसे डोनेट करता है, एज ए न्यूक्लियोफाइल डोनेट करता है, और न्यूक्लियोफाइल है तो वो किस सेंटर पे जाके अटैक करता है, बेसिकली जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होती है। ये चीज़ें मैकेनिज्म से सीख लिया था। बाकी प्रोडक्ट को बनाना आप सीख ही रहे हैं।
इसका फॉर्मेशन करेगा, इसको भी रिड्यूस करता है और रिड्यूस करके आपका रिडक्शन फॉर्म करेगा, एमीन ही बनाएगा basically C H two N H two. ये दो ऑक्सीजन हटा दिया हाइड्रोजन ने, ठीक है। अब ये आ जाता है लैक्टम, जैसे आपने उसमें देखा था बिल्कुल वैसे ही है ये भी, इसको बोलते हो आप लैक्टम। यहाँ पे अमीन ग्रुप होते हैं, साथ ही सी ओ ग्रुप अटैच होगा इससे। इसका जब रिडक्शन कराता है तो एक थोड़ा कंफ्यूजन आता है कि कहाँ पे बनेगा, तो नो डाउट बस इसको ख़त्म कर दो, इसी को रिड्यूस कर देगा और जस्ट अमीन का फॉर्म करेगा, सेकेंडरी अमीन। आप देख पा रहे हैं यहाँ से कार्बन है और कार्बन से अटैच्ड ग्रुप एन एच ग्रुप। अब नाइट्रोजन ने तो अपने थ्री बॉन्ड्स बना रखे हैं, नाइट्रोजन की तो कैपेसिटी होती है थ्री बॉन्ड्स बनाने की, तो कहीं भी लगाना नहीं है बच्चे, थोड़ा सा ध्यान देना इस चीज़ को, बॉन्डिंग को, है ना, ऑक्टेट रूल जो आप पढ़ते हो नॉर्मली। यहाँ पे नाइट्रोजन ने थ्री बॉन्ड्स बना रखे हैं तो इसके पास तो कुछ रिडक्शन का पॉसिबिलिटीज नहीं है। रिडक्शन कहाँ पे होने वाला है, carbon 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 and oxygen double bonds पे, तो carbon and oxygen double bonds पे रिडक्शन होता है और यहाँ पे हाइड्रोजन आकर के अटैच हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके ये फॉर्म होगा। यहाँ भी क्या बन गया आपका, सेकेंडरी अमीन का फॉर्मेशन हुआ, सेकेंडरी अमीन बोल सकते हैं आप इसे, सेकेंडरी अमीन, दो साइड से कार्बन से अटैच है नाइट्रोजन, इसको आप सेकेंडरी अमीन बोलोगे। इसके बाद ये लास्ट ग्रुप है, यहाँ से एन टू गैस को वो बाहर करवाएगा, Lithium Aluminium Hydride, और साथ ही आपकी वाटर के प्रेजेंस में ले लीजिए। ये यहाँ से ना डाई नाइट्रोजन, डाई नाइट्रोजन को बाहर कर देता है पहले तो, क्योंकि ये स्टेबल है, अपने आप में बाहर हो जाएंगे और प्राइमरी अमीन का फॉर्मेशन कराएगा। तो ये थी आपकी application and normal information of the lithium aluminium hydride, ठीक है। साथ ही आप एक चीज़ और देख सकते हैं, कुछ कुछ और ही रिएक्शन है जिसको ये कराता है। इसकी रिएक्शन कराएगा तो डायरेक्ट हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कराता है, रिडक्शन कराएगा, रिडक्शन करा के ये लिविंग ग्रुप है, अपने आप में स्टेबल लिविंग ग्रुप है, इसको बाहर करके हाइड्रोजन अटैच करा देते हैं, हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कराएगा। कुछ और भी रिएक्शन है जिसे आप डायरेक्टली देख सकते हैं। Lithium Aluminium Hydride आपने लिया, नो डाउट अब तो ब्रेन में फिट हो गया है कि ये हमेशा हाइड्रोजन देगा, और हाइड्रोजन ज़्यादा कहाँ पे है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है। हर बार इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर में आप हाइड्रोजन को लाएंगे, जैसे यहाँ पे है तो ये नेगेटिव के फॉर्म में आके इसी पे ही अटैक करेगा और इस लिविंग ग्रुप को बाहर कर देगा और बना लेता है हाइड्रोकार्बन। सेम चीज़ें यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे एक बोरोहाइड वो है हमारे पास बेंजीन है। अब बेंजीन की रिएक्शन जब हम इसे करा देते हैं तो फिर से वही चीज़ होगा, हाइड्राइड आयन जाएगा उसी सेंटर पे कार्बन के जाके अटैक करेगा जहाँ पे अच्छा लिविंग ग्रुप है, बी आर को बाहर किया और खुद जाके अटैच हो गया, सिंपल बेंजीन का फॉर्मेशन कर देता है। रिडक्शन दो पोजीशन पे लगे हैं तो दोनों पोजीशन को ये रिड्यूस करा देगा। तो ये था आपका information about lithium aluminium hydride. इसी सीक्वेंस में ही कंटिन्यू हम पढ़ते जाएंगे जितने भी टाइप के न्यूक्लियोफिलिक रिड्यूसिंग एजेंट है और साथ ही आपका इलेक्ट्रोफिलिक रिड्यूसिंग एजेंट वर्क कैसे करता है, मैकेनिज्म क्या है।
कुछ रिएक्शन है जिसे हमें प्रोसीड्स करानी है in the presence of sodium borohydride. Sodium borohydride का यूज़ कीजिए और उसके बाद कंटिन्यू रिएक्शंस को कराते जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने दे, दे रखा है नॉर्मल एक रिंग है आपका, साइक्लोहेक्सेन रिंग है जिसपे ऑक्सीजन अटैच्ड है। देख के आपको लगता है बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। ये यहाँ पे जो लगाया जाता है ना, ये एक रेस्ट्रिक्टेड ग्रुप होता है, C S three, C S three, three S three, जो रिएक्शंस को रेस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है। प्रोटेक्शन ग्रुप भी बोलते हैं इसको। लेकिन ये वाला ग्रुप ओपन है तो इसमें रिडक्शन हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ है। आपने जैसे ही डाला सोडियम बोरोहाइड्राइड, यहाँ रिडक्शन स्टार्ट हो जाएगा और अल्कोहल का फॉर्मेशन होगा। डायरेक्ट प्रोडक्ट बना लो। मैकेनिज्म तो आपको समझ आता है, एच नेगेटिव के फॉर्म में जाएगा और यहाँ पे, यहाँ पे एक एच और यहाँ पे ओ एच का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ से एक एच जाएगा नेगेटिव के फॉर्म में, उसी कार्बन पे जाके अटैक करेगा। यहाँ से ये ऐसे गया और बाद में फिर एच टू ओ यहाँ से एक एच आके उसको फुलफिल करके आपका अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देता है, ठीक है। अब ना थोड़ी सी बात करते हैं स्टीरियो केमिस्ट्री की, कि स्टीरियो केमिस्ट्री कैसे बैलेंस करनी है इसमें। स्टीरियो केमिस्ट्री का मतलब ये है कि वो जो आने वाला ग्रुप है वो नीचे से जाके अटैक करेगा या ऊपर से आके अटैक करेगा, तो उसके लिए कंडीशन होती है। सपोज मैंने यहाँ पे फिर से दे दिया आपका बी एच फोर और आपका C S three O positive. होगा क्या, यहाँ पे देखो कहाँ पे होना है रिडक्शन, ये तो समझ आ रहा है रिडक्शन कहाँ पे होना है, ये कार्बोनिल ग्रुप पे ही होना है रिडक्शन, क्योंकि हमारे पास आ क्या रहा है, एच नेगेटिव आ रहा है। तो ये नेगेटिव किधर से जाएगा और कैसे टाइप का प्रोडक्ट फॉर्म होगा उसकी बात करते हैं। तो होता क्या है, पहले तो आप देख लो बेसिकली ये जो है वो ऐसे जाके यहाँ पे अटैक करेगा और अटैक करके इसको यहाँ से शिफ्ट कर देगा नेगेटिव चार्ज को। अब वहाँ पे बाद में वाटर जो है वो अपना हाइड्रोजन दे देगा। इतनी चीज़ें समझ आता है, पर अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आता है कि इसने स्टीरियो मेंटेन कर रखा है, क्योंकि इस कार्बन पे स्टीरियो मेंटेन है तो इस कार्बन पे भी स्टीरियो बनाइए कि जो इनकमिंग ग्रुप है वो नीचे साइड से जा रहा है या ऊपर साइड से जा रहा है। डैश का मतलब होता है वेज साइड, ऊपर साइड्स पे है ये, और सॉरी वेज का मतलब होता है ऊपर साइड्स पे है वो, हमें डायरेक्ट दिख रहा है। डैश का मतलब होता है बिलो the plane, नीचे साइड्स पे है वो प्लेन के, ठीक है, नीचे साइड्स पे है। तो अब क्वेश्चन ऐसा आता है कि जो हाइड्राइड आने वाला है वो नीचे से अटैक करेगा या ऊपर से अटैक करेगा। तो आप इसके लिए देखेंगे बल्कि ग्रुप, इन दोनों में C S three and H में बल्कि ग्रुप कौन सा है, सी एस थ्री, ये बड़ा ग्रुप है। तो बड़ा ग्रुप क्या करेगा, स्टेरिक हिंड्रेंस क्रिएट करेगा। स्टेरिक हिंड्रेंस क्रिएट करेगा तो जो आने वाला हाइड्रोजन ग्रुप है वो अपने साइड से तो नहीं आने देगा, तो आने वाला हाइड्रोजन ग्रुप कहाँ से जाएगा, below the plane. Above the plane bulky group है, due to this bulky group यहाँ पे एक स्टेरिक हिंड्रेंस क्रिएट होगा। स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण जो इनकमिंग ग्रुप है वो क्या करेगा, नीचे से आके अटैक करेगा। अब क्योंकि ये नीचे से अटैक कर रहा है तो ओ एच कहाँ पे जाएगा, ऊपर साइड पे बनेगा। तो यहाँ पे प्रोडक्ट कैसे बनेंगे, विथ स्टीरियो केमिस्ट्री।
ये इस रिंग में तो कोई भी रिएक्शन नहीं हो रहा है, इसके तो डबल बॉन्ड को उसने टच भी नहीं किया। हो कहाँ पे रहा है? इस कार्बोनिल कंपाउंड्स पे हो रहा है रिएक्शन। अब हमें पता है कि पहले से ही जो हमारा बल्कि ग्रुप है वो वेज में प्रेजेंट है और जो छोटा ग्रुप है हाइड्रोजन वो डैश में प्रेजेंट है। तो आने वाला जो हाइड्रोजन है वो नीचे से ही गया, जिससे उसको स्टेरिक हिंड्रेंस ना मिले। अब जब वो नीचे से गया है तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि हाइड्रोजन कहाँ से गया, नीचे से। तो बनने वाला जो ग्रुप था OH, वो कहाँ पे बनेगा, वेज पे। तो ये बन गया आपका प्रोडक्ट विथ स्टीरियोकेमिस्ट्री। स्टीरियोकेमिस्ट्री के साथ भी आप प्रोडक्ट को फॉर्मेशन कर सकते हैं। देखिए कॉम्प्लिकेटेड लगता है, बुक में देखते हो तो आपको लगता है यार ये भी लर्न करना पड़ेगा, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। थोड़ी सी चीज़ों को समझो, अपने आप बनते जाएगा। तो ये चीज़ें आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे आप बताइए स्टीरियोकेमिस्ट्री मेंटेन करो। ये हमारा फिनाइल ग्रुप है, phenyl group is a bulky group, very bulky group ना, बहुत ज़्यादा बल्कि ग्रुप है। तो अभी भी जो अटैक करेगा एच नेगेटिव जो आ रहा है, जो कहाँ से आ रहा है, NaBH4 से, ये आके अटैक करने वाला है इस कार्बन पे और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स को इधर शिफ्ट करेगा। तो ये कैसे अटैक करेगा, बेसिकली ये भी अभी डैश फॉर्म में ही अटैक करेगा, मतलब बिलो the plane से आएगा। तो जो OH बननी है वो हो जाएगा एबव the plane, और ये जो H आया है वो बिलो the plane होगा, क्योंकि यहाँ पे बल्कि बल्कि ग्रुप PH जो बल्कि ग्रुप है वो कहाँ है, एबव the plane है। तो ये उसका प्रोडक्ट बनने वाला है। ये एक स्पेशल केस है जिसे आप IMP करके लिख लो। आपको कुछ ऐसा दिया रहे, एलाइलिक ग्रुप है, एलाइलिक ग्रुप में ही आपका कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, मतलब ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड है, आप जैसा बोल सकते हैं कॉन्जुगेशन में है। इस केसेस में जब आप इसकी रिडक्शन कराते हैं NaBH4 से जब इसकी रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पे ये इस कार्बोनिल ग्रुप को टच नहीं करेगा, ओनली इस डबल बॉन्ड को रिडक्शन करता है। ये एक्सेप्शन है, जनरली ये डबल बॉन्ड को रिडक्शन नहीं करता। जो सोडियम बोरोहाइड्राइड है वो डबल बॉन्ड्स को या मल्टीपल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करता जैसे वो कर रहा था Lithium Aluminium Hydride, वो तो कर दे रहा था, double bond, triple bond, cyanide, nitro, ये सबको भी कर रहा था। पर थोड़ी देर पहले मैंने आपको नाइट्रो ग्रुप में ये सारे लिस्ट नहीं कराए थे, मतलब क्या समझ रहा था, ये मल्टीपल बॉन्ड को रिडक्शन नहीं करता। ओनली ये केसेस है, कुछ एक्सेप्शनल केसेस है जिसमें ये मल्टीपल बॉन्ड्स को मतलब डबल बॉन्ड को रिड्यूस करेगा, इसको छोड़ देगा। तो यहाँ पे प्रोडक्ट कुछ ऐसा बनने वाला है, ये रिडक्शन हो गया, यहाँ पे हाइड्रोजन का एडिशन करा दिया और ये कार्बोनिल वैसे के वैसे रहेगा। तो कुछ ही केसेस है जिसमें ये डबल बॉन्ड को रिड्यूस करता है, अदरवाइज ये डबल बॉन्ड को रिडक्शन नहीं करता। ठीक है, अब एक ये रिएक्शन है, इसको करा के देखते हैं कि क्या प्रोडक्ट बनेगा। इससे कंपेरिजन करेंगे जस्ट ना। इसके एक बार रिएक्शन करा दीजिए, ये मॉलिक्यूल मैंने दे रखा है, इसके रिएक्शन करा दो आप एक बार। चलो इतनी चीज़ें तो समझ आ गई है, इसको हटा देते हैं। आप प्रोडक्ट बनाते रहिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ से अगर मैं बात करूँ इसके रिडक्शन तो देखते हैं, एक बार ना आप ले लो Lithium Aluminium Hydride और एक बार ले लेते हैं सोडियम बोरोहाइड्राइड। कंपेरिजन करते बन जाएगा कि प्रोडक्ट क्या फॉर्म होने वाला है। Lithium Aluminium Hydride जब आप लेते हैं तो ये कंप्लीट रिडक्शन होगा, सारे ही जगह को रिड्यूस कर देगा एंड प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा। तो प्रोडक्ट बनने कैसा वाला है, ये क्या करता है, सारी जगह को रिड्यूस कर देता है ऐसे। यहाँ पे ओ एच ग्रुप और यहाँ पे भी ओ एच ग्रुप, ऐसे इतनी चीज़ें हो गई। इसको ब्रेक कर देगा, मतलब ये वाला कार्बन हट गया, ओ एच ग्रुप, पूरा रिडक्शन। और इसको अलग से रिड्यूस करके भी एच लगा देगा यहाँ से, ऐसे बन गए ना one two three four five carbon, one two three and four carbon, one two three and four carbon, दोनों में ओ एच ओ एच। वो बाद में आप, बाद में आप उसको टाउटोमराइज या इनोलेट में चेंज कर सकते हैं, दो एच ग्रुप एक साथ नहीं रहता करके। बट मेनली आपका देखना यह है कि ये सबको रिडक्शन करा देता है, पर ये जो ग्रुप है ना ये सबको रिडक्शन नहीं कराएगा, ये एज it is ही रखेगा, बस एक जगह को लेके रिडक्शन करा देगा जहाँ से उसको कम हिंडर्ड फील हो रहा है। ये ऐसे के ऐसे ही रखेगा और एक को ओ एच में कन्वर्ट कर देगा। इसका काम है कीटो ग्रुप को तो ओ एच में कन्वर्ट करता है, तो ये ओ एच में कन्वर्ट करा देता है, बाकी को वो वैसे के वैसे रखता है, कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं आता। यहाँ पे ऑक्सीजन को वैसे ही रखेगा और ऐसे। और आपको ये चीज़ें मैं पहले भी बताई थी कि ये एस्टर को नहीं कर पाता, बताया था ना फर्स्ट में जब जैसे लेक्चर स्टार्ट किया था मैंने आपको क्या कहा था, नॉर्मली सिर्फ NaBH4 दे रखा है हमने तो वो एस्टर को रिडक्शन नहीं कराएगा। तो ये एस्टर ग्रुप है, एस्टर को वो रिडक्शन नहीं कराता, वो ओनली कार्बोनिल ग्रुप को रिडक्शन कराता है। तो यहाँ पे वही हुआ, जितना कार्बोनिल ग्रुप था उसको तो रिडक्शन करा दिया, पर जो एस्टर ग्रुप था उसको उसने रिडक्शन नहीं कराया। लेकिन इसके केसेस में ये एस्टर को भी रिडक्शन करा देता है, रिड्यूस करा देता है। तो ये थोड़ा सा कंपेरेटिवली स्टडी हो गया दोनों का, ठीक है। अब एक चीज़ और आता है, छोटा सा एक कॉन्सेप्ट और आता है कि आप इसी रिएजेंट को लीजिए in the presence of C three sorry selenium C E, आप इसी ही रिएजेंट को लीजिए और एक नया रिडक्शन रिड्यूसिंग एजेंट फॉर्म करेंगे। कौन सा फॉर्म है? Combination of sodium borohydride plus selenium oxide. इस दोनों को लेके हम एक नया रिएजेंट को फॉर्म करते हैं और फिर उसका एप्लीकेशन देखते हैं कि वो क्या करता है। कॉम्बिनेशन क्या बोला मैंने, हम ले लेंगे sodium borohydride in the presence of oxide, ठीक है, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है ये अपने। अब ये क्या कराएगा, ये कौन सा रिएजेंट है, आपको कुछ याद आ रहा है? Luche reagent. इसका क्या नाम है? Luche reagent. Luche reagent है, ये रिडक्शन कैसे कराता है, ये चीज़ें हम बात करेंगे अभी। सोडियम बोरोहाइड्राइड, इसकी अगर मैं रिएक्टिविटी की बात करूँ तो हमारे पास बेसिकली दो ग्रुप है कार्बोनिल ग्रुप में, है ना, एक एल्डिहाइड होता है और एक कीटोन होता है। बात करें कीटोन और एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी की, तो आपको ये चीज़ें समझ आना चाहिए कि हमारे पास जो कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बोनिल ग्रुप जो एक कीटोन है और एक दूसरा केसेस क्या हो जाता है, एल्डिहाइड।
Sodium borohydride जब रिएक्शन करता है तो H नेगेटिव आयंस प्रोड्यूस करेगा। तो ये जो H नेगेटिव आयन है वो कहाँ पे फेवरेबल अटैक कर सकता है, सोच के देखिए आप। इस केसेस में, कीटोन के केसेस में यहाँ पे ये जो पार्शियली पॉजिटिव चार्ज बन रहा था उसको पॉजिटिवली चार्ज को थोड़ा सा रिड्यूस कर देगा कौन, ये इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप कर देगा ऐसा। आपको पता है ये जो आर ग्रुप होते हैं वो कैसा है, प्लस आई ग्रुप है। प्लस आई ग्रुप बेसिकली क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। कार्बन में पार्शियली जो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है वो तो सेटिस्फाइड हो जा रहा है given this two donor groups के कारण। अभी जो दोनों ग्रुप है वो इसकी पॉजिटिविटी को थोड़ी कम कर दे रहा है, कर रहा है ऐसा। तो ये जो हमारा ये है हाइड्राइड आयन है जो नेगेटिव चार्ज के साथ आ रहा है, वो यहाँ पे ज़्यादा अच्छे से अटैक करना फेवरेबल होगा या फिर यहाँ पे ज़्यादा अच्छे से अटैक करेगा। ये सपोज आर वन है और ये are to है, आपको क्या लगता है? ऑब्वियस are to ज़्यादा फेवरेबल होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पार्शियली जो चार्ज जनरेट हो रहा है, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज और ये नेगेटिव चार्ज, ये स्टेबल नहीं हो रहा है किसी डोनर से, ओनली वन डोनर साइड, एक ही डोनर साइड है। तो अभी भी आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। सोडियम बोरोहाइड्राइड हाइड्रोजन को डोनेट करता है और ये हाइड्रोजन नेगेटिव चार्ज के साथ जा रहा है, नेगेटिव चार्ज के साथ जा रहा है मतलब न्यूक्लियोफाइल के टाइप से जा रहा है, तो उसको क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर चाहिए। इस केसेस में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर तो है नहीं क्योंकि दो साइड से उसको डोनेट कर दे रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स। दोनों के कंपैरिजन में ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, है तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसलिए हमारा जो एच नेगेटिव आयंस है वो इसी साइड पे अटैक करेगा। तो आप सीधे से बोल सकते हैं अगर हम इसके रिएक्शन करा दें aldehyde and ketone, aldehyde and ketone को जब रिएक्शन कराई जाती है सोडियम बोरोहाइड्राइड से, उस केसेस में पहले कौन रिडक्शन होगा, ज़्यादा फेवरेबल रिडक्शन किसकी होगी, एल्डिहाइड की। एल्डिहाइड जल्दी रिड्यूस होगा कंपेयर टू कीटोन, कीटोन के कंपैरिजन में एल्डिहाइड ज़्यादा जल्दी रिड्यूस होगा। इतनी चीज़ें तो हमें समझ आ गया, ठीक है। पर अगर मुझे कोई ऐसा रिएक्शन कराना है जिसमें एल्डिहाइड को रिडक्शन ना करा करके हमें करानी है कीटोन को रिडक्शन, फिर क्या करेंगे? तो वही चीज़ें अभी अब मैं समझाने जा रही हूँ आपको। जब भी कुछ ऐसा केसेस आया कि मेरे पास कोई मॉलिक्यूल दिए रखा है और उस मॉलिक्यूल में एक कीटोन है, यहाँ पे देखो ये कार्बन, ये कार्बन, ये एक कीटोन ग्रुप है, कीटो ग्रुप, एक कीटो ग्रुप है और एक एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये आपका एल्डिहाइडिक ग्रुप। हमारे पास कीटो एंड एल्डिहाइडिक ग्रुप है और मुझे एल्डिहाइड को रिड्यूस नहीं करानी है, मुझे रिडक्शन करानी है कीटोन की, तो मैं क्या करूँगी? तो उसके लिए ना हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं। किसका कॉम्बिनेशन बनाते हैं? NaBH4 plus cerium three plus ion, NaBH4 sodium borohydride plus cerium three plus ion. अब ये जो three cerium three plus ion है वो कहाँ से है, कहाँ से बिलोंग करता है आपको पता है? D block transition metal element है ये। ये लेंथेनाइड सीरीज का एलिमेंट है। लेंथेनाइड सीरीज का ये जो सेरियम एलिमेंट है जो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट लिया हुआ है, इसको यूज़ कर लेते हैं। अब इसका काम क्या है? इसका काम पहले तो आप जस्ट याद ही कर लो सीधे से कि जैसे ये एल्डिहाइड को ज़्यादा जल्दी रिड्यूस करता है, कीटोन को छोड़ देता है और कॉन्जुगेटेड कीटोन को तो कराता भी नहीं है, है ना। सोडियम बोरोहाइड्राइड कॉन्जुगेटेड कीटोन्स को तो रिडक्शन ही नहीं कराता, लेकिन जैसे ही हम उसमें सेरियम थ्री प्लस आयन डाल देते हैं तो यहाँ पर रिडक्शन किसको ज़्यादा कराएगा? अब कार्बोनिल ग्रुप को ज़्यादा कराता है, कीटोनिक ग्रुप को ज़्यादा कराता है, एल्डिहाइडिक ग्रुप को ये रिडक्शन नहीं कराएगा। जैसे हमने इस कॉम्बिनेशन को डाला, अब रिडक्शन किसकी ज़्यादा होगी? कीटो ग्रुप की। किसके कंपैरिजन में? एल्डिहाइड ग्रुप के कंपैरिजन में। रीज़न भी देख लेते हैं कि क्या रीज़न है। अब सेरियम थ्री प्लस आयन आएगा कहाँ से? डायरेक्ट मॉलिक्यूल तो इस फॉर्म में रहता नहीं है, थ्री प्लस आयन है, आयन के फॉर्म में कोई भी स्टेबल नहीं है। इसके लिए बेसिकली हम डालते हैं क्या? सेरियम ट्राइक्लोराइड सेरियम डालते हैं ऐसे। अब ये थ्री प्लस आयन जनरेट करेगा। अब थोड़ा मैकेनिज्म देखो कि ये करता क्या है, कैसे हम कीटोन को जल्दी रिड्यूस कराएगा ये। बेसिकली हमारे पास कोई मॉलिक्यूल दे रखा है, एक के साथ एल्डिहाइड ग्रुप लगा हुआ है ऐसे, एक के साथ एल्डिहाइड ग्रुप लगा है और एक के साथ कीटो ग्रुप लगा है, आर है यहाँ पे। इस केसेस में सेरियम काम क्या करेगा? सेरियम क्योंकि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, मतलब अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है। मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में अगर कोई आयन है तो उसे चाहिए क्या? उसे चाहिए इलेक्ट्रॉन्स। तो ये क्या करता है, ऐसे जा करके इस इलेक्ट्रॉन वाले साइड्स पे अटैक कर देता है। ऑक्सीजन ही तो है इलेक्ट्रॉन रिच, यहाँ पे लोन पेयर है ना ऑक्सीजन के पास, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन रिच है, तो ये यहाँ जाके ऐसे जैसे ही अटैक कर देता है, ठीक है। अब जब ये यहाँ आके अटैक करेगा सेरियम, अब क्या हुआ, इस ऑक्सीजन ने बना लिया है क्या, ट्रिपल बॉन्ड। ऑक्सीजन ने ट्रिपल बॉन्ड बना लिया बेटा, ये तो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। आपको ये चीज़ें समझ आता है कि ऑक्सीजन मैक्सिमम कितना बॉन्ड बना सकता है, दो बॉन्ड। जैसे ही ऑक्सीजन ने तीन बॉन्ड बना लिए, थ्री बॉन्ड बनाने से उस पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। ऑक्सीजन जो कि पूरे पीरियोडिक टेबल में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, आपका फोन ही है, फ्लोरीन है, फिर ऑक्सीजन है। Oxygen is a very more electronegative atom है ना, तो वो पॉजिटिव चार्ज को अपने ऊपर होल्ड करके नहीं रख सकता। जैसे उस पर पॉजिटिव चार्ज आता है वो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो जाता है, अनस्टेबल हो जाता है कि कहीं से मुझे अब इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो क्या करता है वो परमानेंट शिफ्टिंग करा देता है ऐसे। अभी तक कोई परमानेंट शिफ्टिंग नहीं हो रही थी, पार्शियल चार्ज का फॉर्मेशन हो रहा था, partial positive charge, partial negative charge. जैसे ही सेरियम आया, इस सेरियम ने जाके अटैक कर दिया कहाँ पे, ऑक्सीजन पे। ऑक्सीजन से अटैक करते ही इसने बना लिया थ्री बॉन्ड्स। थ्री बॉन्ड बनाने के रीजन से अब ये पॉजिटिव चार्ज है, positive charge is very unstable, तो अनस्टेबल के कारण ये यहाँ के पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपने साइड पे ऐसे खींच लेता है। जैसे इसने पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपने साइड पे खींचा तो हमारे पास रिएक्शंस में हुआ क्या, ये जो कार्बन सेंटर था वो permanent positive charge carbon centre में चेंज हो गया, परमानेंट पॉजिटिव चार्ज।
यहाँ पे आके सीरियम अटैच हो गया। सीरियम अटैच होते ही इसने अपने इलेक्ट्रॉन्स को ले लिया। तो आप क्या बोल सकते हो, कार्बन ने तो कंबाइन बना लिए, अब ये कार्बन जो है वो पॉजिटिव चार्ज हो गया। अब आप मुझे बताइए, ये तो परमानेंट पॉजिटिव चार्ज है और जो एल्डिहाइड है वो जस्ट जनरेटेड पॉजिटिव चार्ज है, just partially positive and partially negative. अब आने वाला जो मेरा नेगेटिव ग्रुप है वो कहाँ जाएगा? जहाँ पे परमानेंट नेट आयन दिख रहा है वहीं पे जाएगा, राइट? क्योंकि वो खुद हाईली अनस्टेबल है और नेगेटिव चार्ज लेके आ रहा है। नेगेटिव चार्ज लेके आ रहा है तो उसको जहाँ भी दिखेगा पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज वहाँ जाके अटैक कर देगा, क्योंकि उसको समझ आता है कि यही इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो ये रीज़न है कि जैसे ही हम सोडियम बोरोहाइड्राइड में सेरियम आयन को मिक्स करते हैं, एक नया ही रिएजेंट का फॉर्मेशन होता है, रिड्यूसिंग ये रिएजेंट ही है जिसका नाम है लूचे रिएजेंट। ये आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं। तो देखो एक आयन के आने से कितना ज़्यादा इफेक्ट, मतलब पहले जो एल्डिहाइड फेवरेबल था वो अब कीटोन को पहले रिडक्शन कराएगा। तो चीज़ें समझ आ रहा है आपको, बहुत अच्छे से ये चीज़ें समझ आ गया होगा कि अगर अकेले सोडियम बोरोहाइड्राइड दे रहे हैं उस केसेस में आपको एल्डिहाइड को रिडक्शन करानी है, कॉन्जुगेटेड कीटोन को छोड़ देनी है। लेकिन जैसे उसने सोडियम बोरोहाइड्राइड में सेरियम आयन को मिक्स करके दे दिया तो एक लूचे रिएजेंट का फॉर्मेशन हुआ और लूचे रिएजेंट जो है वो कॉन्जुगेटेड कार्बोनिल को पहले रिडक्शन कराता है, एल्डिहाइड को रिडक्शन नहीं कराता। चलो कुछ क्वेश्चन दे रखा है वो हम सॉल्व करके देखते हैं, तो इससे प्रैक्टिस हो जाएगी कि क्या करना है हमको, है ना। यहाँ पे देखेंगे ये एल्डिहाइड है और ये आपका कीटोनिक ग्रुप है। हमने नॉर्मल NaOH ले लिया, NaBH4 ले लिया, सोडियम बोरोहाइड्राइड, और एक बार NaBH4 के साथ में हमने ले लिया है क्या, सीरियम आयन लिया। ऐसा रिएक्शन करा दो, क्या बनेगा इस केसेस में तो एल्डिहाइड ही रिड्यूस होगा, इतना तो पता था हमें। इस केसेस में तो एल्डिहाइड ही रिड्यूस होगा, कीटोन ग्रुप रिड्यूस नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादा फेवरेबल नहीं था, कीटोन ग्रुप ज़्यादा फेवरेबल नहीं था। बट इस केसेस में क्या होगा, इस केसेस में हमारा जो कीटोन ग्रुप है वो रिड्यूस हो जाएगा, एल्डिहाइडिक ग्रुप रिड्यूस नहीं होगा। तो यहाँ पर ये ओ एच और ये एच ऐसे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। तो दोनों में डिफरेंस बेसिकली हमें थोड़ा सा समझ आते जा रहा है ना, क्या है। सेम चीज़ें यहाँ पे, यहाँ पे देखो कॉन्जुगेटेड कार्बोनिल ग्रुप है, तो कॉन्जुगेटेड कार्बोनिल ग्रुप को तो नॉर्मल, नॉर्मल NaOH तो कभी करता ही नहीं था, NaBH4 तो कभी करता ही नहीं था रिडक्शन, ये वाले पोर्शन को रिडक्शन नहीं करता था, वो ओनली इस, इसको रिडक्शन करेगा। लेकिन जैसे ही आपने इसके साथ में NaBH4 डाला, अपने आप समझ आ जाएगा कि ये रिएक्शंस में क्या होंगे, कॉन्जुगेटेड कार्बोनिल ग्रुप जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। यहाँ पे OH, ये H और फिर बाकी एस डीज जैसा है वैसा डबल बॉन्ड H, और बाकी इसका प्रोडक्ट तो आपको पता ही है, इसको रिडक्शन कराएगा, एल्डिहाइडिक साइट्स को रिडक्शन कराएगा इस केसेस में। सेम आप इसमें कर लेंगे, डबल बॉन्ड भी है, कॉन्जुगेटेड है, ऑब्वियस इसी को कराएगा, कौन, सेरियम के साथ का कॉम्बिनेशन।
तो ये चीज़ें आपको समझ आया। दो रिड्यूसिंग नहीं, थ्री Reducing Reagent हमने कंप्लीट कर लिया। एक था आपका Lithium Aluminium Hydride जो कि स्ट्रॉन्ग था, रिएक्टिविटी उसकी ज़्यादा फास्टर था। उसके बाद हमने देखा सोडियम बोरोहाइड्राइड, और अभी हमने पढ़ा दिया क्या लूचे रिएजेंट। कौन कौन सा कॉम्बिनेशन है, sodium borohydride plus cerium ion. तो हमारे थ्री रिड्यूसिंग एजेंट कंप्लीट हो जाते हैं यहाँ पे। कंटिन्यू रिड्यूसिंग एजेंट अभी मैं पढ़ाऊंगी आपको, DIBAL पढ़ाना है आपको, red red phosphorus red aluminium पढ़ानी है। साथ ही आपको सोडियम बोरोहाइड्राइड में साइनो ग्रुप को लगा दो, साइनो बोरोहाइड्राइड वो भी पढ़ना है। Hi everyone, welcome to SP chemistry classes. अभी हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है ना, रिएजेंट वाले जितने भी हमारे सीरीज चल रहे हैं उसमें मैं आपको क्या पढ़ा रही हूँ, रिड्यूसिंग एजेंट पढ़ा रही हूँ। तो जितने भी रिड्यूसिंग रिएजेंट है उसको हमने क्या किया था, टू कैटेगरीज में क्लासीफाई करके पढ़ना स्टार्ट किया था, जिसमें पहला क्या था, nucleophilic hydride transfer reducing agent, और दूसरा जो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ वो है क्या, इलेक्ट्रोफिलिक Reducing Agent. तो जो न्यूक्लियोफिलिक रिड्यूसिंग एजेंट है वो किस टाइप का रिएजेंट होते हैं, ये न्यूक्लियोफाइल के फॉर्म में हाइड्रोजन को ट्रांसफ़र करते हैं, मतलब हाइड्रोजन को नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में ट्रांसफ़र करते हैं और जिसका यूज़ वो रिडक्शन में करता है किसी भी रिएक्शंस की। तो ये चीज़ें हमने पढ़ रखा था, प्रीवियस वीडियोज़ अगर ने अगर नहीं देखा है तो आप प्रीवियस वीडियो जाके देखिए, उसमें मैंने वन बाय वन क्लासीफाई करके रिएजेंट को समझाया है। जब आप किसी भी रिएजेंट को क्लासीफाई करके पढ़ते हैं तो आपके लिए रिएक्शंस को करना और उसको मेमोराइज करना दोनों ही ईजी हो जाता है, है ना। एक साथ अगर आप पूरे टाइप के रिड्यूसिंग रिएजेंट को एक साथ आप पढ़ना स्टडी करते हो, थोड़ा सा एक दूसरे से कंपेयर करते हुए, तो वो आपके ब्रेन में जल्दी फिट हो जाएगा। पहली चीज़ तो ये कि ये सारे के सारे एक हाइड्राइड ट्रांसफ़र रिड्यूसिंग एजेंट है और हाइड्रोजन का ट्रांसफ़र ये न्यूक्लियोफाइल के फॉर्म में करते हैं, ये चीज़ें पता चल जाता है। साथ ही साथ आपको ये चीज़ें भी याद हो जाती है कि कौन किसको रिडक्शन कराता है और कौन किसके लिए रिएक्टिव नहीं है। अभी के जो सीरीज चल रहा है उसमें मैंने आपको Lithium Aluminium Hydride, फिर मैंने sodium borohydride, sodium borohydride in the presence of cerium ion, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ा दिया है। उनकी रिएक्टिविटी, उनकी सेलेक्टिविटी ऑर्डर्स भी पढ़ा दिए थे, साथ ही वो किसको किसको रिडक्शन करता है और किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है वो सारा हमने जस्ट कंपेरेटिवली स्टडी कर लिया है ना, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक टाइप्स का हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ सोडियम साइनोबोरोहाइड्रेट। सोडियम साइनोबोरोहाइड्रेट एक रिड्यूसिंग एजेंट है, ये भी एक टाइप का इलेक्ट्रोफिलिक रिड्यूसिंग रिएजेंट है, मतलब ये हाइड्रोजन को एज ए न्यूक्लियोफाइल रिड्यूस करता है, ठीक है, भेजता है, ट्रांसफ़र करता है। अब ये जो हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है वो सबसे पहले तो आपको समझ आ गया, रिड्यूसिंग एजेंट है मतलब रिडक्शन कराएगा, रिडक्शन करेगा तो सेल्फ ऑक्सीडाइज्ड होगा। रिडक्शन का मतलब क्या है, वो किसी भी सब्सट्रेट में एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को ऐड करा देगा, किसी भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है उसको ब्रेक करेगा, ऑक्सीजन वहाँ से हटा के उसमें हाइड्रोजन को ये क्या करता है, ऐड करा देता है।
ये जो हमारा रिएजेंट है उसकी एक सबसे मेन प्रॉपर्टी ये है कि ये पीएच बेस्ड है। पीएच बेस्ड है मतलब आप अगर न्यूट्रल मीडियम में करा रहे हो तो ये अलग ही प्रॉपर्टी शो करेगा, अगर आप इसको एसिडिक मीडियम में यूज़ करते हैं तो इसकी प्रॉपर्टी थोड़ी सी चेंज हो जाती है। तो दोनों को थोड़ा कंपेयर करके स्टडी करेंगे। अगर बात करें हम न्यूट्रल मीडियम की, तो जैसे ही आपने सोडियम बोरोहाइड्रेट जो है, सोडियम साइनोबोरोहाइड्रेट आपने लिया, इसको लिखते कैसे, NaBH4, जैसे सोडियम बोरोहाइड्रेट है और उसके साथ में साइनो ग्रुप को अटैच कर दिया जाता है। तो जैसे आप ऐसे लिखते हैं, अगर मैं रिएक्टिविटी की बात करूँ तो उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा अच्छी होती है, वो किसी भी चीज़ को फास्ट रिड्यूस कर सकता है। इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी कम है बट इसकी सेलेक्टिविटी ज़्यादा अच्छी है। और ये किसके बेस्ड है, ये बेस्ड होता है किस पे, पीएच वैल्यू पे। पीएच वैल्यू पे बेस्ड है। कैसे बेस्ड है आप देखेंगे यहाँ से, जब आप इसे लेते हैं न्यूट्रल मीडियम में किसी भी रिएक्शन में, सपोज उसमें दो ग्रुप दे रखा है, एक बार उसने एल्डिहाइड, कीटोन, एपॉक्साइड इस टाइप से ग्रुप दे रखा है या नाइट्रिल इस टाइप से ग्रुप दे रखे हैं, और एक बार उन्होंने कोई भी हेलोजन वाला ग्रुप दे रखा है या कोई लिविंग ग्रुप वाला, ठीक है। तो इसके पास दो टाइप की चॉइस होती है कि कहाँ से उसको सब्स्टिट्यूट करके या तो वो हाइड्रोजन को अटैच कराएगा या फिर वो रिडक्शन का प्रोसीजर करेगा। तो ये क्या करता है, जैसे ही आप पीएच को न्यूट्रल रखेंगे तो जो न्यूट्रल पीएच है, जिसमें पीएच वैल्यू सेवन के अप्रॉक्स होता है, मतलब न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल पीएच में जब आप इस Reducing Reagent का यूज़ करते हैं उस केसेस में ये क्या करता है, कार्बन हेलोजन बॉन्ड को ब्रेक करके कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड बना देगा, या कार्बन के साथ अटैच किसी लिविंग ग्रुप को, बेस्ट लिविंग ग्रुप है उसको भी सब्सटीट्यूट कर देगा और वहाँ पे हाइड्रोजन बना देता है, ठीक है। मतलब बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि ये जो है वो हेलोजन एंड लिविंग ग्रुप को सब्सटीट्यूट करके हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन करेगा। ये इसकी वन प्रॉपर्टी है। जब कैसा लिया है हमने, न्यूट्रल मीडियम लिया है। जैसे ही हमने एसिडिक मीडियम ले लिया, एसिडिक मीडियम मतलब जिसका पीएच कम हो सेवन से, तो जैसे ही आप एसिडिक मीडियम में इसके रिएक्शन कराते हैं तो एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराने से ये प्रॉपर रिडक्शन रिएक्शन शो करता है और एल्डिहाइड, कीटोन मतलब कार्बोनिल ग्रुप, अपॉक्साइड, ये सबको वो चेंज कर देता है अल्कोहल में। इसके साथ साथ आपका इमीन ग्रुप होता है उसको प्राइमरी अमीन में ये चेंज कर देगा, मतलब रिडक्शन शो करता है, ठीक है। ये दोनों पीएच वैल्यूज़ वाला डिफरेंस को कैसे हम समझा सकते हैं उसके लिए मैंने एक क्वेश्चन लिख रखा है। इस क्वेश्चन में आप देखेंगे, जैसे आपको नहीं सपोज किसी रिएक्शन में ये गेट का CSIR NET GATE, इसमें इस टाइप का एक छोटा सा टू नंबर्स के क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें हमें फिर कंफ्यूजन होने लगता है, यार पीएच का क्या इफेक्ट होगा, क्यों दे रखा है इसने। तो टू नंबर्स के क्वेश्चन जो रिएजेंट के बनते हैं उसमें इस टाइप का क्वेश्चन दे रखता है। यहाँ पे देखो उसने क्या किया है, एक लंबी चैन है और इस लंबी चैन में एक बार तो उसने कार्बन एंड हेलोजन बॉन्ड्स बना रखा है और एक आपका कोई एक फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, और रिड्यूसिंग एजेंट उसने लगा के दे रखा है जो कि पीएच बेस्ड है। अगर आपने इसी रिड्यूसिंग एजेंट को लिया और यहाँ पे आपने मीडियम को रखा है न्यूट्रल, तो मैंने जैसे थोड़ी देर पहले बताया कि अगर वो न्यूट्रल मीडियम में है उस केसेस में वो रिडक्शन नहीं कराएगा, इस टाइप का रिडक्शन नहीं कराएगा, वो क्या करेगा, कार्बन हेलोजन बॉन्ड को ब्रेक करके हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन करेगा। तो इस केसेस में आपको दिख रहा है, समझ आ रहा है चीज़ें, प्रोडक्ट कैसे बननी चाहिए।
इस केसेस में जब हमने पीएच वैल्यू को ले लिया है कितना, सेवन, मतलब न्यूट्रल मीडियम, तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो कुछ ऐसे बनेगा। ये बिल्कुल भी टच नहीं करेगा कार्बोनिल ग्रुप को, इसको रिड्यूस नहीं कराएगा, ये जस्ट चेंज कर देगा और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखाएगा। यहाँ से इसको बाहर किया और एक हाइड्रोजन भेज के यहाँ पे कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कर देता है। That's it, इतनी चीज़ें ये करता है, ठीक है। इसके साथ ही अगर हमने यहाँ पे एसिडिक मीडियम रख लिया है तो एसिडिक मीडियम में इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, ये इसको टच नहीं करेगा, वो वैसे की वैसे रहेगा। और यहाँ पे क्या करेगा, कीटोन को किस में चेंज करता है, अल्कोहल में। तो आप बस चेंज कर दीजिए, कीटोन को चेंज करके ये क्या कर देता है, अल्कोहल में। मतलब समझ आ रहा है कैसे करेगा, यहाँ से डबल बॉन्ड है उसको ब्रेक करेगा, जैसे ही डबल बॉन्ड को ब्रेक किया यहाँ पे दो हाइड्रोजन लगा देगा और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, ऐसे करके आपको बना देता है। या आगे हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस करके ये बना लेगा। तो रिडक्शन का प्रोसेस बेसिकली ये करता है। इतनी चीज़ें तो समझ आ गया। और वैसे ही मैंने एक इमीन दे रखा है, इमीन को भी ये चेंज कर देता है क्योंकि यहाँ पे मैंने एसिडिक मीडियम दे रखा है। तो आपको बस ये है, आपके ब्रेन में एक चीज़ रखनी है कि जब भी आप सोडियम सोडियम साइनोबोरोहाइड्रेट ले रहे हैं तो वहाँ पे पीएच मेंशन होगा और on the basis of pH आपको उसकी रिएक्टिविटी कराना है, उसका प्रोडक्ट फॉर्म करना है। यहाँ पे भी एसिडिक मीडियम में दे रखा है, क्योंकि यहाँ पे एसिडिक मीडियम में दे रखा है तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनने वाला है वो तो सिंपल रिडक्शन ही होगा डबल बॉन्ड से ऐसे। तो ये क्या करेगा, एक बार डबल बॉन्ड्स को ब्रेक करेगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, एडिशन रिएक्शन कराएगा और ऐसे प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन कर देगा। तो ये बन गया आपका प्रोडक्ट, जिस किसका यूज़ करके मैंने मैकेनिज्म तो सारा बता दिया था फर्स्ट वीडियो में, है ना। अगर नहीं देखा तो आप उसमें जाके देखेंगे। जितने भी टाइप के न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर वाले रिड्यूसिंग एजेंट है वो उसकी मैकेनिज्म कैसे प्रोसीड्स होता है, कौन सा वाला हाइड्रोजन वाटर से जाता है आफ्टर हाइड्रोलाइसिस और कौन सा हाइड्रोजन ये प्रोड्यूस करता है, वो सारा मैंने मैकेनिज्म के थ्रू आपको समझा दिया है। अब तो हम बस कंपेरेटिवली स्टडी करते जा रहे हैं, राइट। तो ये हो गए आपके कुछ क्वेश्चन से इसके बारे में इंफॉर्मेशन कि ये क्या क्या करा सकता है। एक दो और क्वेश्चन इसमें लिख के देखते हैं जिससे प्रैक्टिस होगा। फिर मैं आपको कंटिन्यू आगे और भी जितने भी रिड्यूसिंग एजेंट बचे हुए हैं, जैसे DIBAL बचा है अभी, Red Aluminium है, एल्कॉक्सी, इससे रिलेटेड CSIR NET में और गेट में किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं वो कुछ क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं। इसमें से ये क्वेश्चन आया हुआ है तो आप देखेंगे कि इसको कैसे हमें डील करना होता है और किस टाइप का क्वेश्चन बन जाता है इस रिएजेंट को यूज़ करके, है ना। तो सबसे पहले तो आपको पता ही है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि in the presence of pH, मतलब एसिडिक मीडियम के प्रेजेंस में ये क्या करता है, एपॉक्साइड आयन को भी चेंज कर देता है और क्या बना देता था, अल्कोहल बना देता था। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है मैंने इसका ही दिया है, एपॉक्साइड का ही दिया है। ये आपको पता है ना, थ्री मेंबर रिंग में ऑक्सीजन ऐसा अटैच होता है तो आप इसको एपॉक्साइड रिंग बोलते हो। एपॉक्साइड रिंग में जब इसकी रिएक्शन कराई जाती है NaBH4 CN इसकी रिएक्शन कराई जाती है when the pH is less than seven. उस केसेस में बस ये एपॉक्साइड आयंस को ख़त्म कर देता है और उसको अल्कोहल में चेंज कर देता है। ये तो जस्ट एक प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन था, इस टाइप का क्वेश्चन इतना इजी क्वेश्चन नहीं आता, बट आगे हम लोग पढ़ेंगे कि फिर बाकी कैसे बनाएगा प्रोडक्ट, और यहाँ पे ये अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देगा एपॉक्साइड रिंग्स को ब्रेक करके। इसके मैकेनिज्म से समझेंगे इसको विथ मैकेनिज्म के ये कैसे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। हमारे पास दे रखा है ये alternate double bond, alternate double bond में दे रखा है आपका कंपाउंड्स। इस कंपाउंड्स में कैसे करेगा वो, किस टाइप के रिएक्शंस को शो करता है वो देखते हैं। अभी हमने यहाँ पे ले रखा है NaBH4 cyanide, ठीक है, सोडियम साइनोबोरोहाइड्रेट हमने ले रखा है। रिएक्शन कैसे होगा देखते जाइएगा आप। सबसे पहले रिएक्शंस में आपको एक चीज़ें पता है, मैंने थोड़ी देर पहले ही बोला था कि इसके मैकेनिज्म पहले भी डील कर दिया है कि ये एक टाइप का इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफ़र करने वाला ग्रुप है। अब क्योंकि ये electrophile hydrogen sorry nucleophile hydrogen hydride transfer करने वाला ग्रुप है, न्यूक्लियोफाइल मतलब खुद पे क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। न्यूक्लियोफाइल सेल्फ में क्या होता है, उसके पास नेगेटिव चार्ज होता है, वो एक न्यूक्लियर लविंग ग्रुप होता है, मतलब उस जगह पे जाके अटैक करना पसंद करता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, है ना। स्टार्ट करते हैं मैकेनिज्म। ये बेटा आ रहा है कैसे, नेगेटिव चार्ज के साथ पे आ रहा है, नेगेटिव चार्ज के साथ पे आ रहा है। तो आप मुझे बताइए इसमें से कौन सा कार्बन है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। आप देखो एक तो पॉसिबिलिटीज़ है ये वाले कार्बन की, तो ये कार्बन ठीक है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा भी, तो यहाँ से दो डोनर साइट्स के पास लगे हुए हैं, लगे हुए हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट तो नहीं है। और कोई कार्बन देख लें आप, ये वाला कार्बन देखो, क्योंकि मल्टीपल बॉन्ड्स वाले कार्बन को बेसिकली देखते हैं, एडिशन वहीं पे होता है। तो मल्टीपल बॉन्ड्स वाले कार्बन एक ये था और एक ये था, ठीक है। और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, मतलब यहाँ पे तो नेगेटिव चार्ज ही आ जाएगा, तो उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट नहीं है। पर ये कार्बन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से अटैच्ड है। ये वाली कार्बन की बात करें तो ये carbon already more electronegative atom से अटैच्ड है, जो नाइट्रोजन है। तो हो सकता है कि ये नाइट्रोजन कंप्लीटली इसको क्या करेगा, यहाँ के जो पाई इलेक्ट्रॉन है उसको अपने साइड पे खींचेगा। तो यहाँ पे तो पार्शियली नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे बनेगा पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, और ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है। मिल गया आपको, ज़्यादा कोई कंफ्यूजन नहीं है। पहले तो हमें वही देखना है जहाँ पे डबल बॉन्ड बना रखा है कार्बन ने। ये दो जगह था जहाँ पे कार्बन ने डबल बॉन्ड्स बना रखा है। अब जब डबल बॉन्ड बना रखा है तो हमारा जो हाइड्रोजन है वो नेगेटिव चार्ज लेके आ रहा है, क्योंकि न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर है, नेगेटिव चार्ज लेके आ रहा है, मतलब ये वहीं पे जाके अटैक करेगा जहाँ पे क्या है, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। तो ये हमारा जो हाइड्राइड आयन है वो ऐसे जाएगा और इस कार्बन पे आके अटैच करेगा। जैसे ये इस पर अटैच करेगा यहाँ से ये बॉन्ड जाएगा इधर, या आप बोल सकते हैं कि यहाँ से ये बॉन्ड जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड्स बना लेगा। ये जो हमारा पाई बॉन्ड है, अब यहाँ से अगर आके अटैक करेगा, ये आके अटैच हो जाएगा, तो कार्बन तो फाइव बॉन्ड बना नहीं सकता, तो वो फाइव बॉन्ड्स नहीं बनाता, ये पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट कर देता है, ठीक है। तो हमने जो मॉलिक्यूल्स बनाया है वो कुछ ऐसा बन जाएगा। यहाँ पे आके हमारा जो ग्रुप है हाइड्राइड आयन वो आके अटैच हो गया।
इतनी चीज़ें हो गई, समझ आ गया। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखते हैं क्योंकि आगे की रिएक्शन और भी करानी है हमको, तो आगे के रिएक्शन और भी कराना है तो उसको थोड़ा रीअरेंज करके मैंने लिख रखा है। यहाँ पे हमने रीअरेंज कैसे किया है, जस्ट ये वाला मॉलिक्यूल मैंने यहाँ पे लिखा कितना ऐसे, फिर ये जो सी एच थ्री था वो सी एच थ्री वैसे की वैसे, और यहाँ से ऐसे जस्ट रीअरेंज करा है जिससे आपको समझ आ सके, है ना। अब आगे के रिएक्शंस में क्या होता है, अभी भी पॉसिबिलिटीज़ है कि यहाँ से एक नेगेटिव चार्ज वाला हाइड्राइड आयन निकले और ये आयन जाके अटैक करे इस पोजीशन पे। इस पोजीशन पे जैसे ही वो अटैक करेगा, इस पोजीशन पे आके, इस कार्बन पे आके जैसे ये अटैक करेगा, यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये वाला जो डबल बॉन्ड है वो शिफ्ट होगा इस वाले डबल बॉन्ड साइड। अब जैसे ही ये बॉन्ड डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा तो इस कार्बन के पास फर्दर फाइव बॉन्ड फॉर्म हो रहा था, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे इसको बाहर कर देगा। अब इसको बाहर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि कहीं भी रिएक्शंस में, कहीं भी रिएक्शंस में जहाँ पे एन टू मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है, एन टू मॉलिक्यूल तो अपने आप में बहुत ज़्यादा स्टेबल है, है ना, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल। तो किसी भी रिएक्शंस में जहाँ पे आपको दिखेगा कि एन टू मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये जो एन टू मॉलिक्यूल्स है वो अपने आप ही रिलीज हो जाता है, बाहर निकल जाता है एन टू फॉर्म करके, ठीक है। ये एक ड्राइविंग फोर्स है इस रिएक्शंस को कराने का, ठीक है। अब मुझे इस एन टू को बाहर निकालना था, तो क्या क्या यहाँ का जो हाइड्रोजन है वो यहाँ से जाके यहाँ अटैक करेगा, ये पाई बॉन्ड्स इसके साथ बनाएगा और यहाँ से एन टू जो है वो बाहर हो जाएंगे। ओवरऑल अगर मैं प्रोडक्ट की बात करूँ तो किस टाइप का रिडक्शन हुआ और किस टाइप के प्रोडक्ट हमको फॉर्म हुए वो देखेंगे आप। कंप्लीटली अगर मैं प्रोडक्ट की बात करूँ तो हमारे पास जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो कुछ ऐसे ही, ये पाई बॉन्ड रिड्यूस हुआ और नया पाई बॉन्ड यहाँ पे फॉर्म हुआ ऐसे, और यहाँ से सी एच थ्री ग्रुप तो था ही, उसको तो आपको रखना ही है सी एच थ्री। तो इस रिएक्शंस में आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक की जो प्रोसीजर है वो कर सकते हैं। एन टू मॉलिक्यूल्स को हमने बाहर कर दिया, एन टू मॉलिक्यूल्स बाहर हो गया रिएक्शंस में, और इस डबल बॉन्ड्स का रिडक्शन भी हो गया है, इस वाले डबल बॉन्ड्स का रिडक्शन हो गया और इस डबल बॉन्ड्स का भी रिडक्शन हो गया, just C H three group attach हो गया है यहाँ से। इतनी चीज़ें आपको समझ आता है। तो ये प्रोडक्ट है जो कि मेजर फॉर्म में फॉर्म होगा, ये है इसकी रिडक्शन के प्रोसेस। बिल्कुल इसी सीक्वेंस में आप इस वाले मॉलिक्यूल्स को भी रिड्यूस करा सकते हैं, उसी ट्रिक्स में आप कराएंगे, कहाँ से रिएक्शंस को स्टार्ट करेंगे और किस टाइप से लेके जाएंगे। अब आप थोड़ा सोच के बताएंगे कि सबसे पहले, अच्छा सबसे पहले तो यही रिएक्शन होगा नॉर्मली, ये हमारा एक कीटो ग्रुप है, कीटो ग्रुप इसके थ्रू सब्सटीट्यूट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैंने इसी फॉर्म में दे रखा है, ऐसे दे रखा था स्ट्रक्चर। आपको ना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है कि कौन सा नेम रिएक्शन है या कहाँ से रिएक्शन है, कौन से चैप्टर से बिलोंग करता है, इतना सोचने का नहीं होता। बस आपको देखनी है कि हमारे पास क्या चीज़ें हैं। यहाँ से आप देख सकते हो कि ये जो carbon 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 oxygen double bond हो वो डायरेक्ट ब्रेक होके आपको यहाँ से आप देखो, इसको ओपन करके लिख देते हैं तो आपको समझ आ जाएगा, ये है एच और ये एच, तो ये और ये दोनों मिलके तो अपना वाटर बना लेंगे। तो यहाँ से एच टू ओ बाहर निकलेगा और ये जो नाइट्रोजन है वो डबल बॉन्ड से इस कार्बन से अटैच हो जाएगा। सिंपल वे में एक हमारे पास प्रोडक्ट फॉर्म हो जाता है जिसको यहाँ पे ए बोल रखा है। क्या बनेगा प्रोडक्ट में, ये कुछ ऐसा, ये हो गया। यहाँ पे डबल बॉन्ड है हमारे पास, साथ ही डबल बॉन्ड यहाँ पे भी है, और ये सी एच थ्री, इस वाले कार्बन से अटैच हो गया है हमारा ये नाइट्रो ग्रुप। अभी बिल्कुल उसी टाइप का बन गया है जैसा हमने इसके ऊपर वाले रिएक्शंस कराए थे, बन गया इसी टाइप का। चीज़ें सब चीज़ समझ आ गया। तो फिर से वही रिएक्शंस कराएंगे आप। H नेगेटिव फॉर्म में आएगा और ये H नेगेटिव फॉर्म में आके पहले अटैक करेगा इस पोजीशन पे। जैसे ये इस पोजीशन पे गया, यहाँ पे क्या चीज़ है, लिविंग ग्रुप है, दो दो लिविंग ग्रुप आपको दिख रहा है जो बाहर निकल सकता है, है ना, इसलिए इस रिएक्शंस को फॉलोअप करेगा ये। ये यहाँ से ऐसे गया, यहाँ पे अटैक करेगा, ये डबल बॉन्ड जाके यहाँ से शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ही ये शिफ्ट होगा, हमें समझ आ रहा है, थोड़ा सा रीअरेंजमेंट वाला रिएक्शंस कराएंगे। रीअरेंज करके रिएक्शंस को लिख सकते हो अभी आप। जैसे ही आपने इसको रीअरेंज करके लिखा तो ये बनेगा कुछ इस टाइप से। अभी आप फिर से ना रीअरेंज करके लिखो, डायरेक्टली रीअरेंज करके लिखो तो चीज़ें समझ आएगा हमें। ये डबल बॉन्ड है, ये कुछ ऐसा। अब हमारे पास है क्या, ऐसे। इसको ना आप नीचे करके लिखिए, रिएक्शंस को आप नीचे करके लिखो जिससे वो रिएक्शंस में पार्टिसिपेट कर सके। ये यहाँ पे ऐसे, ये अटैच है नाइट्रोजन से, ये वाला ग्रुप ऐसे करके, ये वाला ग्रुप ना ये यहाँ तक बन गया हमारा, ये डबल बॉन्ड, और उसके बाद ये यहाँ से नाइट्रोजन अटैच है। अब जब नाइट्रोजन अटैच है वहीं से आप आगे के रिएक्शंस कराएंगे। ये यहाँ से ऐसे नाइट्रोजन अटैच है इससे, और यही नाइट्रोजन से अटैच वाले ग्रुप में इधर C S three group attach है। यहाँ से नाइट्रोजन अटैच था, यहाँ से हमने डबल बॉन्ड इधर कर दिया है ना, तो डबल बॉन्ड वहाँ, ये एन और फिर इसी से एच और इसी से टी एस ग्रुप अटैच है। अब फिर से वही सेम चीज़ रिएक्शन होगी, यहाँ से हाइड्रोजन जाएगा और ये हाइड्रोजन अटैक करेगा, अटैक करके रिंग का फॉर्मेशन करेगा। यहाँ से हाइड्रोजन जाके अटैक करेगा और अटैक करके रिंग का फॉर्मेशन करेगा। मल्टीपल बॉन्ड्स को पूरा साइक्लिक फॉर्म में आप लिखते जाइए। ये यहाँ से यहाँ गया, ये बॉन्ड यहाँ, ये बॉन्ड यहाँ और ये पूरा ग्रुप बाहर। ठीक है, तो बन जाएगा प्रोडक्ट। किस टाइप का प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, यहाँ से यहाँ पे मेन प्रोडक्ट को लिख देते हैं। कुछ भी नहीं हुआ, रिडक्शन ही हो रहा है चीज़ों में। यहाँ का जो मल्टीपल बॉन्ड है वो रिड्यूस हो गया और रिड्यूस हो गया, एक तो मल्टीपल बॉन्ड यहाँ पे फॉर्म हुआ है, यहाँ से रिडक्शन हो गया, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो गया है, ये भी रिड्यूस होकर के यहाँ पे शिफ्ट हो गया, और इधर तो सी एस थ्री था ही, बाकी चीज़ें निकल गए, ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। प्रोडक्ट ओवरऑल अगर देखें आप रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में तो आपको समझ आता है कि यहाँ से जो कीटोन ग्रुप था वो चेंज हो गया है और चेंज होकर के ऐसे रिडक्शन फॉर्म में प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। तो इस टाइप से इसका यूज़ है। इसका यूज़ कैसे करना है और कैसे कैसे रिएक्शन को प्रोसेस करना है आपको समझ आ गया होगा। मैकेनिज्म समझने के बाद में भी वो चीज़ें और ज़्यादा ब्रेन में आ जाता है। आप ना जितना ज़्यादा मैकेनिज्म की प्रैक्टिस करते हैं उतना ही ज़्यादा किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शंस को कराने की जो सीक्वेंस होता है कि क्या चीज़ होना चाहिए, कैसे रिएक्शंस को प्रोसीड होना चाहिए, वो हमारे ब्रेन में परमानेंट फिट होते जाता है। इसलिए आप ट्राई किया कीजिए कि किसी भी, चाहे आप नेम रिएक्शंस पढ़ रहे हैं या reagents के ऑर्गेनिक रिएक्शंस पढ़ रहे हो, आप ट्राई करो मैकेनिज्म कराने का कि क्या हुआ होगा। क्योंकि जब आप मैकेनिज्म की प्रैक्टिस करते हैं तो आपको कुछ भी याद नहीं है, बिल्कुल आपका ब्रेन ब्लैंक है, तो भी आप प्रोडक्ट तक जा सकते हैं। ठीक है, तो वो चीज़ें हमेशा आपके ब्रेन में होनी चाहिए। एंड कंटिन्यू, अभी हम पढ़ेंगे ही कंटिन्यू।
Nucleophilic hydride transfer reducing agent ही अभी दो तीन बचे उनको कंप्लीट करा के आपको मैं पढ़ाऊंगी electrophilic hydride transfer reducing agent. अब बात करते हैं Red Aluminium की। Red Aluminium भी एक टाइप का nucleophilic hydride transfer reducing agent ही है। ये भी हाइड्राइड को ट्रांसफ़र करता है, कैसे, किस फॉर्म में, न्यूक्लियोफाइल के फॉर्म में। H negative को ये ट्रांसफ़र करता है रिएक्शंस में सबस्ट्रेट को रिडक्शन करने का वर्क करेगा, ठीक है। अगर इसकी मैं बात करूं कि इसका एक्चुअल नेम क्या है या इसका इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, तो बेसिकली नॉर्मल फॉर्म में तो वो ऐसे ही लिख के दे देता है Red Aluminium. Red Aluminium देता है, उसका मतलब आपको समझ आना चाहिए कि ये Red Aluminium बना कैसे है, ठीक है। तो जो Red Aluminium है उसकी अगर मैं बात करूँ प्रिपरेशन की, तो बेसिकली इसमें दो मेथॉक्सी ग्रुप प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आपको लिख रखा है मैंने सोडियम आयन प्रेजेंट होगा, क्योंकि उसको थोड़ा सा न्यूट्रलाइज करना है, वो मैं बताऊंगी। Sodium bis methoxy ethoxy aluminate, methoxy ethoxy aluminate मतलब आप सीधे से देख रहे हैं यहाँ पे एक टाइप का methoxy ethoxy ether group present है, ये भी ethoxy methoxy ether group present है। ये दोनों ग्रुप जो है वो एल्यूमिनियम से आके अटैच हो जाते हैं और साथ ही पहले ही एल्यूमिनियम के दो ग्रुप्स को रिप्लेस करके ये दो ग्रुप आके अटैच हो जाते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम की मैक्सिमम बॉन्डिंग कैपेसिटी थ्री बॉन्ड्स बनाने की है। यहाँ पे हमने फोर बॉन्ड्स बना दिया है और वो भी हाइड्रोजन एक्स्ट्रा है, इसलिए यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है। इसी नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए Na positive आ जाता है। तो इसका नाम आपको समझ आ रहा है यहाँ से, सोडियम, सोडियम बिस टू है ना यहाँ से, sodium bis methoxy ethoxy aluminate ion, इसको बोलते हो आप Red Aluminium. तो जो Red Aluminium है वो भी रिडक्शन का ही वर्क करेगा। ये जो है ना वो रिडक्शन का तो वर्क करता है, पर ये थर्मली स्टेबल है, मतलब जब भी आपको Red Aluminium देगा उसके साथ में थर्मली ऐसे थर्मो का भी सिंबल बना के वो देगा, जैसे Red Aluminium दिया है इसके साथ में ऐसे देगा, ठीक है। हाई टेम्परेचर में ही रिएक्शंस को कराता है, है ना। अगर इसकी बात करें एप्लीकेशन की, तो बेसिक एप्लीकेशन जितना हमने बाकी सब रिड्यूसिंग रिएजेंट में देखते थे कि रिडक्शन कैसे कराता है, कौन कौन से ग्रुप का रिडक्शन कराता है, वो चीज़ें मैंने यहाँ पे लिख रखा है। बिल्कुल बेसिक है, जैसे हमने पहले भी कराए थे। अगर मैं बेसिक एप्लीकेशन की बात करूँ, क्योंकि ये रिड्यूसिंग एजेंट है तो ये एल्डिहाइड और कीटोन को रिड्यूस करा के अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा। साथ ही आपका एसिड हैलाइड है, एस्टर है, अमाइड है या साइनाइड ग्रुप है। कौन कौन सा group? Acid halide group, ester group, amide group, cyanide group, ये सब है। इसका भी रिडक्शन कराता है और इसका रिडक्शन करा करके बेसिकली एल्डिहाइड का फॉर्मेशन करता है। जैसे एसिड एनहाइड्राइड है, जैसे एस्टर ग्रुप है, है ना। लिख के देखो आप इसको कैसे करता होगा। एस्टर आप लिखते कैसे हो? एस्टर है तो आप लिखेंगे सी डबल बॉन्ड ओ और ओ आर, ये होगा एस्टर।
हो गया ऐसा एस्टर। तो जब इसकी हम रेड एल्यूमिनियम से रिएक्शन करा देते हैं, रेड एल्यूमिनियम से रिएक्शन कराते हैं तो ये रिडक्शन करता है। और रिडक्शन कैसे करेगा, ये ना इस बॉन्ड को ब्रेक करता है, ऐसे इस बॉन्ड को ब्रेक करके रिड्यूस कर देगा, रिड्यूस करेगा, ये दो हाइड्राइड ट्रांसफ़र करवाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे और एक हाइड्रोजन यहाँ पे जाके अटैच हो जाएगा। तो बना क्या, बन क्या रहा है ये देखो, यही है ना, एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो रहा है, R C double one O H aldehyde का फॉर्मेशन हो रहा है, साथ ही H O R alcohol side product के फॉर्म में अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है। तो जब भी किसी इस टाइप के ग्रुप्स को ये रिडक्शन कराता है तो वो एल्डिहाइड एंड अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा। और एल्डिहाइड कीटोन को भी अगर रिडक्शन करा दिए, रेड रेड एल्यूमिनियम ले लिया आपने, तो वो उससे अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा। तो ये चीज़ें आपको समझ आ गया, ये बेसिक इसका एप्लीकेशन है। इसके अलावा और भी क्या स्पेशल एप्लीकेशन है वो मैं अभी आपको बता रही हूँ, जिसमें सबसे पहला जो एप्लीकेशन मैंने लिख रखा है वो है इलेक्ट्रो, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच, इलेक्ट्रॉन रिच जो एरोमेटिक कार्बोनिल ग्रुप्स है, इलेक्ट्रॉन रिच एरोमेटिक कार्बोनिल जो ग्रुप है उसको भी ये कन्वर्ट कर देता है। और कन्वर्ट कैसे करता है, देखो बेसिकली एल्डिहाइड्स को कहाँ करता था, अल्कोहल में कन्वर्ट करता था, करता था। लेकिन यहाँ पे जब आप एरोमेटिक रिंग लगा देते हो जो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है, इलेक्ट्रॉन रिच कैसे समझ आ रहा है, देखो ये आपका कैसा ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन डोनेटेड ग्रुप है। तो मैंने क्या किया है, एरोमेटिक रिंग्स में एक इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप भी लगा दिया है। और इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप के साथ में अगर कोई एल्डिहाइड है उसके रिएक्शन आप किसी रेड एल्यूमिनियम से कराते हैं तो ये इसको इतना कम्प्लीटली रिडक्शन करता है कि ये इसको हाइड्रोकार्बन में चेंज कर देता है। यहाँ पे अल्कोहल का फॉर्मेशन नहीं करता। इलेक्ट्रॉन रिच, इलेक्ट्रॉन रिच किसी एरोमेटिक रिंग के साथ अगर एल्डिहाइड प्रेजेंस है तो उस एल्डिहाइड को कंप्लीट रिडक्शन करेगा। जैसे आपने ओपन करके लिख दिया एल्डिहाइड ऐसे, तो इसको कंप्लीट रिडक्शन कराएगा और कंप्लीट रिडक्शन करा के हाइड्रोकार्बन्स में चेंज कर देगा। तो ये इसका एक स्पेशल प्रॉपर्टी है जो आपको ब्रेन में रखनी है, है ना। बेसिकली Reducing Reagents में आप देखते थे कि एल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट कराता है। नॉर्मल एल्डिहाइड या आप बोल सकते हैं एलिफेटिक टाइप के एल्डिहाइड को तो अल्कोहल में ही कन्वर्ट कराएगा, बट कोई एरोमेटिक रिंग है जो इलेक्ट्रॉन रिच है जिसमें और इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप लगे हुए हैं, इस कंडीशन में वो इसको सीधा कंप्लीटली हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, इसकी भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे भी सेम चीज़ें मैंने लिख रखा है, ये तो आपका एल्डिहाइड दे रखा है, यहाँ पे क्या दे रहे हैं, कीटोन, है ना, कार्बन से दो सी सी ग्रुप अटैच है तो ये कीटोन के फॉर्म में है, कीटोन फॉर्म में भी अटैच है तो भी ये इसे कम्प्लीटली रिड्यूस करेगा और कम्प्लीटली रिड्यूस करके हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कराएगा, सी एस थ्री। मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मैं करके आ रही हूँ, ये कार्ब ऑक्सीजन की डबल बॉन्ड्स को ब्रेक कर रही हूँ और डबल बॉन्ड्स की जगह दो हाइड्रोजन अटैच कर दे रहे हैं। ठीक है, इतना ही करना है आपको, दो डबल बॉन्ड्स के ऑक्सीजन को हटा करके डबल बॉन्ड्स में एक एक हाइड्रोजन को अटैच करा करके आपको हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन करनी है और ये जो डोनर ग्रुप है वो वैसे की वैसे रहेगा। तो इस टाइप से आप इसका एक स्पेशल प्रॉपर्टी या स्पेशल एप्लीकेशन है जो नोट कर सकते हैं कि हमारे पास कुछ ऐसा एल्डिहाइड या ऐसा कार्बोनिल ग्रुप हो तो ये अल्कोहल में चेंज ना करके उसको कम्प्लीटली रिडक्शन कराता है और कम्प्लीटली रिडक्शन करके हाइड्रोकार्बन्स में चेंज कर देता है। ठीक है, ये आप ना ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ते हो, बेसिकली वही नॉर्मल है हाइड्रोकार्बन्स के प्रिपरेशन उसमें आ जाएगा ये।
अब अगर हमारे पास कोई एरोमेटिक रिंग से अटैच्ड क्या है, हैलाइड है, तो वो हैलाइड को मोनोहैलाइड में कन्वर्ट कर देगा। एक हाइड्रोजन को हटा के, एक हैलोजन को हटा के हाइड्रोजन लगा देता है, मोनोहाइड्राइड्स में इसको कन्वर्ट कर देगा। तो वो चीज़ें एक ब्रेन में रखने वाली चीज़ है। यहाँ से ऐसे हाइड्रोजन, एक क्लोरीन ग्रुप को रिप्लेस करके हाइड्रोजन ग्रुप को अटैच करा देता है। तो ये हो गया इसके बारे में इंफॉर्मेशन कि आपको अगर कोई पूछ ले कि क्या होता है, क्या पर्पस है, तो पहली चीज़ तो यही एक लाइन याद होनी चाहिए कि जो रेड एल्यूमिनियम है वो क्या है। रेड एल्यूमिनियम ऐसे लर्न नहीं होते ब्रेन में कि ये रिड्यूसिंग एजेंट है, क्योंकि हमें उसका स्ट्रक्चर ही नहीं पता है। तो आप इसके स्ट्रक्चर को ब्रेन में रखो कि रेड एल्यूमिनियम बेसिकली है क्या चीज़ें। ये क्या है हमारा सोडियम बीस, सोडियम बीस मिथॉक्सी एथॉक्सी एल्यूमिनेट, सोडियम बीस मिथॉक्सी एथॉक्सी एल्यूमिनेट है, मतलब एक एल्यूमिनियम है और उससे अटैच्ड इथॉक्सी मिथॉक्सी ग्रुप लगे हुए हैं दो, और दो हाइड्रोजन ग्रुप अटैच्ड है। वहाँ पे वो नेगेटिव चार्ज है, इसलिए उसको सेटिस्फाई करने के लिए सोडियम आयंस को लगा दिया जाता है। ये पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर कहलाता है आपका रेड एल्यूमिनियम। रेड एल्यूमिनियम की प्रॉपर्टी देखिए तो नॉर्मल जैसे आपका लिथियम बोरोहाइड्राइड की प्रॉपर्टी थी वैसे ही होगी। अगर मैकेनिज्म की बात करें तो मैकेनिज्म भी वही होगा जो मैंने फर्स्ट वीडियो में समझाया थे आपको। ये क्या है, एच नेगेटिव डोनर ग्रुप है। एच नेगेटिव डोनर ग्रुप मतलब न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर ग्रुप है। Nucleophilic hydride transfer group basically सबसे पहले अटैक कहाँ पे करता है, कहाँ पे अटैक करता है, उस कार्बन पे अटैक करता है जो इलेक्ट्रो डिफिशिएंट हो, है ना। जैसे कि आप यहाँ पे इस छोटे से एग्जाम्पल में ही समझ सकते हैं, ये एक एच नेगेटिव ग्रुप है, तो ये एच नेगेटिव ग्रुप है तो सबसे पहले यहीं पे ऐसे आकर के अटैक करेगा करेगा ये चीज़ें। तो इतनी चीज़ें तो हमें समझ आता है कि रिएक्शंस कैसे कैसे होते हैं, कहाँ पे किस टाइप का प्रोडक्ट बनता है। बेसिक एप्लीकेशन मैंने बता दिया, स्पेशल एप्लीकेशन आपको ब्रेन में रखनी है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्पेशल एप्लीकेशन है ये, एक तो ये स्पेशल एप्लीकेशन है, एक और एप्लीकेशन मैं आपको बताऊंगी इसका, जिसका यूज़ आप थोड़े हायर लेवल पे जैसे नेट गेट के क्वेश्चन को सॉल्व करने में यूज़ करेंगे। एक क्वेश्चन और लिख रही हूँ मैं, किस टाइप के इसका यूज़ है या एप्लीकेशन है, वो यहाँ से देख के समझ आ जाएगा आपको। एक क्वेश्चन है हमारे पास, जो अगर रिएक्शंस में हमारे पास अल्फ़ा कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, अल्फ़ा कार्बोनिल ग्रुप, उस केसेस में ये क्या कराएगा। एक बार उसने ले लिया है रेड एल्यूमिनियम, एक बार ले रखा है रेड एल्यूमिनियम और उसके साथ में कॉम्बिनेशन है कॉपर ब्रोमाइड का, ठीक है, और एक बार ले रखे हैं यहाँ पे जिंक एल्कोक्साइड।
अब दिया है कि कौन किसको रिड्यूस कराएगा। तो एक चीज़ तो आपको समझ आता है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कार्बन में थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था। बेसिकली नॉर्मली आप बोल सकते हैं कि ये जो हमारा कार्बोनिल ग्रुप है उसको वो अल्कोहल में कन्वर्ट करा देगा कौन, Red Aluminium. तो सीधे से आप इसका प्रोडक्ट लिख सकते हैं, ये आ गया आपका Red Aluminium का प्रोडक्ट। ये जो ग्रुप है उसको वो ओ एच में कन्वर्ट कर देगा, है ना, कार्बोनिल से बनाता है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं है कि एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन रिच ग्रुप नहीं है, इसलिए हम क्या कराएंगे, कंप्लीट रिडक्शन नहीं कराएंगे, जस्ट कार्बोनिल ग्रुप को चेंज कर देंगे इसमें अल्कोहल ग्रुप में, ठीक है। अब चेंजेस क्या आती है, क्या चेंजेस आता है अगर हम Red Aluminium दे दें और Red Aluminium के साथ साथ कॉपर ब्रोमाइड भी आयन दे रखा है, उस केसेस में वो इसको रिडक्शन ना करा करके इस डबल बॉन्ड को रिडक्शन कराने के लिए ज़्यादा यूज़ होगा। फिर से हम वही कंपेयर वाली स्टडी कर रहे हैं कि कब क्या होगा, तो इस चीज़ को आप थोड़ा ब्रेन में रखें। ओनली Red Aluminium दे रखा है तो आप बिल्कुल उसी वाले एप्लीकेशन को फॉलो करेंगे कि ये कार्बोनिल ग्रुप को रिड्यूस कराता है, कार्बोनिल ग्रुप को रिड्यूस करा करके फॉर्म कर देता है किसका, अल्कोहल का। लेकिन अगर आपके पास Red Aluminium के साथ साथ कोई मेटल ब्रोमाइड दे रखा है, उस कंडीशंस में आपको करानी है इस डबल बॉन्ड को रिडक्शन, ठीक है। और एक लास्ट है जो दोनों को ही रिड्यूस करा देता है, एक लास्ट है जो क्या करेगा, दोनों को रिड्यूस करा देगा, यहाँ पे कंप्लीट रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ आनी चाहिए, एक छोटा सा एप्लीकेशन है इसका। इसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी DIBAL. DIBAL पढ़ेंगे जो भी एक टाइप का nucleophilic hydride transfer reducing agent है। DIBAL, DIBAL का एक्चुअल में अगर मैं बात करूँ कि DIBAL का स्ट्रक्चर कैसे होता है या इसका फुल फॉर्म क्या है, ये भी एक टाइप का nucleophilic hydride transfer reducing agent ही है, रिडक्शन ही कराएगा प्रोडक्ट्स में। पर ये क्या क्या है इसकी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं अभी। DIBAL, DIBAL है क्या चीज़, di isobutyl, di isobutyl aluminium, di isobutyl aluminium hydride, ठीक है। डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड को आप बोलते हो DIBAL. DIBAL जो है उसके स्ट्रक्चर तो समझ आ रहा है आपको, इसमें दो आइसोब्यूटाइल ग्रुप होते हैं जो अटैच होता है एल्यूमिनियम से, और इसी एल्यूमिनियम से अटैच होता है एक हाइड्रोजन। इस हाइड्रोजन को वो ट्रांसफ़र करता है किसी भी सबस्ट्रेट में in the form of H negative ions, ठीक है, और उसको रिडक्शन कराता है। इसकी बात करें तो ये गैसेस स्टेज में बेसिकली पाया जाएगा, बट इसको सॉल्यूशन प्रिपेयर करते हैं। सॉल्यूशन किसी भी चीज़ में डाल के सॉल्यूशन को प्रिपेयर किया जा सकता है, किसी भी चीज़ मतलब नॉर्मली जो सॉल्यूशन है ना उसको प्रिपेयर करने के लिए यूज़ किया जाता है आपका टोलुइन। टोलुइन को ले लेते हैं तो उसको ऐसा सॉल्यूशन बना के इसका यूज़ किया जाता है। इसकी रिडक्शन पावर बेसिकली टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा। टेम्परेचर हाई रखेंगे और उसके बाद जब इससे रिडक्शन कराएंगे तो एक अलग ही प्रोडक्ट फॉर्म होगा, और आप टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा लो रखोगे और उसके बाद इसकी रिडक्शन पावर जो है वो थोड़ी सी अलग होगी। तो उसके देखते हैं हम कि टेम्परेचर पे कैसे डिपेंड करता है और किस टाइप के प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। DIBAL की बात करें तो एक चीज़ है तो आप सबसे पहले तो यही चीज़ आप जानें कि ये एक टाइप का nucleophilic hydride transfer reducing agent है। अभी तो हम वही सीक्वेंस में ही पढ़ रहे हैं, मतलब अभी तक जितने भी मैंने फाइव सिक्स टाइप्स के आपको रिड्यूसिंग एजेंट पढ़ाए हैं, ये सारे के सारे कौन से कैटेगरीज के हैं, nucleophilic hydride transfer reducing agent है, सब रिडक्शन ही करा रहे थे।
ये वीडियोस बनाने का ही मेरा एम इसलिए था क्योंकि हम ना जब आप अलग अलग रिएक्शंस पढ़ते हैं, अलग अलग रिएजेंट आते हैं, तो रिएजेंट पे फोकस नहीं कर पाते, फिर आपको लगता है इतने सारे रिएजेंट को हम कैसे लर्न करें। तो यहाँ पे मेरा बनाने का मेन मोटो ही यही था कि मैं आपको ना सिक्वेंस में याद करा दूँ। अब क्या हुआ, जैसे ही आपने इस वीडियोज़ को देखा उसमें आपको पूरे जितने भी टाइप के nucleophilic hydride transfer reducing agent थे वो एक साथ मिल गए। क्योंकि वो एक साथ आ गए हैं तो उनके आपने कंप्लीटली स्टडी कर दिया कि कौन किसको रिडक्शन कराता है। इससे याद करने में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है और हमारे ब्रेन में परमानेंट वो फिट हो जाता है कि ये रिड्यूसिंग एजेंट ही है। इसके तो हमने मैकेनिज्म भी पढ़े हैं और वो किसको किसको रिडक्शन कराता है ये भी हमने पढ़ रखा है। तो ये मेन पर्पस था इसको बनाने का। तो आप इसे समझें और इसको ना इसी वे में नोट करें, बिल्कुल एक शॉर्ट नोट्स बनाइए। आप शॉर्ट नोट्स बनाओ कि कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट कौन से कौन से सबस्ट्रेट को रिड्यूस कराता है और किस टाइप के प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। एक बार में ही आपको लर्न हो जाएगा। मैंने जैसे थोड़ी देर पहले कहा कि जो DIBAL है वो क्या है, एक टेम्परेचर डिपेंडेंट रिड्यूसिंग एजेंट है। ये टेम्परेचर पे किस टाइप से डिपेंड करता है, जैसे हमने हाई टेम्परेचर ले रखा है, जब हम हाई टेम्परेचर ले रखते हैं और एक बार हम इसकी रिएक्शन कराते हैं लो टेम्परेचर में, तो हाई टेम्परेचर में रिडक्शन कराने से ये सारे ही ग्रुप को, सारे ही कार्बन ऑक्सीजन कंटेनिंग ग्रुप को, चाहे वो एल्डिहाइड हो या फिर कीटोन हो या acid aldehyde, acid halide, ester group और एनहाइड्राइड, कोई भी ग्रुप ले लीजिए, इसको ये रिड्यूस करेगा और इसका रिडक्शन बिल्कुल उसी के जैसा होगा एल्यूमिनियम हाइड्राइड वाला, है ना, Lithium Aluminium Hydride वाले जैसे ही रिडक्शन होगा और ये अल्कोहल को फॉर्म करेगा। साथ ही साथ अगर हमने इसको नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्रुप ले लिया है, अमाइड ले लिया या साइनाइड ले लिया, तो उसको वो अमीन में ट्रांसफ़र कर देगा, अमीन में कन्वर्ट कर देगा। तो ये तो हो गया इसका बेसिक, मतलब एकदम नॉर्मल, आप जैसे रूम टेम्परेचर में रख करा रहे हैं या टेम्परेचर को हाई रखा है, उस कंडीशन में इसकी रिडक्शन तो बाकी जैसे ही होगा, जैसे बाकी सबको हमने पढ़ रखा है, है ना। क्या बताया मैंने आपको, ऑक्सीजन एंड कार्बन कंटेनिंग वाले जितने भी डबल बॉन्ड है उसको रिड्यूस करेगा और रिड्यूस करके अल्कोहल का फॉर्म करेगा। साथ ही नाइट्रोजन कंटेनिंग वाले जो मल्टीपल बॉन्ड्स वाले हैं, जैसे अमाइड हो गया, अमाइड या फिर हम देख सकते हैं आप साइनाइड हो गए, इन ग्रुप को ये चेंज कर देता है प्राइमरी अमीन में। तो ये तो हो गया इसका बेसिक रिडक्शन प्रॉपर्टी। लेकिन जैसे ही आप टेम्परेचर को कम कर देते हैं तो लो टेम्परेचर में इसकी प्रॉपर्टी थोड़ी सी चेंज हो जाएंगी एंड लो टेम्परेचर में ये एल्डिहाइड कीटोन को तो चेंज करेगा अल्कोहल में, बट अब क्या होगा, जितना भी एसिड एल्डिहाइड है, एसिड एल्डिहाइड हो गया, एस्टर हो गया, अमाइड हो गया, साइनाइड हो गया, ये सबको रिड्यूस करके ये बनाता है एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का फॉर्म करता है। ये किसकी प्रॉपर्टी है, aluminium alkoxide aluminate ion, alkoxide aluminate ion की प्रॉपर्टी है। ये बिल्कुल वैसा प्रॉपर्टी शो करने लगेगा। इस केसेस में तो आपने देख लिया बेसिकली कैसे करता है, पर इस केसेस में मैं आपको वही चीज़ें फिर से बता दूं कि अगर इसके पास अब कोई एस्टर ग्रुप प्रेजेंट है, ऐसे एस्टर ग्रुप, तो जब आप एस्टर ग्रुप से किसी DIBAL की रिएक्शन कराते हैं फुल फॉर्म भी समझ लीजिएगा, इसका लिखा ही क्यों है, di isobutyl aluminium, di isobutyl aluminate ion hydride, ठीक है। तो ये चीज़ें तो हमें समझ आ गया। अब इसको टेम्परेचर आपको दे के रखेगा, बहुत ही कम टेम्परेचर में हमने इसकी रिएक्शंस कराई। तो अगर ये नॉर्मल टेम्परेचर में है, एक बार आप नॉर्मल टेम्परेचर का देखो क्या प्रोडक्ट बनाएगा। नॉर्मल टेम्परेचर में है ये, जस्ट DIBAL लिख के दिया है नॉर्मल टेम्परेचर में, उस केसेस में तो ये बना लेगा क्या, कार्बोनिल ग्रुप है, अल्कोहल बना देता है। कार्बोनिल ग्रुप है तो सीधे से अल्कोहल बना दीजिए ओ एच करके, अल्कोहल बना देता है। ये दो रिएक्शंस होंगे, अल्कोहल अल्कोहल का फॉर्मेशन होगा, सी एच टू अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है। लेकिन इन द प्रेजेंस ऑफ, या आप बोल सकते हैं जब रिएक्शन को आप लो टेम्परेचर में कराते हैं उस कंडीशंस में ये एल्डिहाइड का फॉर्म करता है और साइड प्रोडक्ट के लिए ये अल्कोहल बनाएगा, है ना। यहाँ पे एक एच आ जाता है और यहाँ पे अल्कोहल, जस्ट यहाँ पे एक एच डालेगा और यहाँ पे एच डालेगा, कुछ ऐसा रिएक्शन कराएगा, एल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा C double bond O H. इसको डिस्टर्ब नहीं किया, इसको रिड्यूस नहीं किया उसने लो टेम्परेचर में, और फिर आपका साइड प्रोडक्ट के लिए ये अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। वैसे साइनाइड का थोड़ा सा लगता है कि यार साइनाइड में तो नाइट्रोजन है, तब तो अमीन ही फॉर्म होना चाहिए रिडक्शन के बाद, क्योंकि साइनाइड में नाइट्रोजन होता है तो अमीन ही बननी चाहिए। ये नॉर्मल टेम्परेचर में होता है। आप जब इसको हाई टेम्परेचर में ले लेते हैं, बेसिकली मैं लिख के दिखा रही हूँ आपको, जैसे मेरे पास एक एरोमेटिक रिंग से अटैच्ड कोई साइनाइड ग्रुप है, ऐसे जब इसकी रिडक्शन कराते हैं at a low temperature, low temperature बहुत ही ज़रूरी है। लो टेम्परेचर में जब आप इसकी रिडक्शन कराएंगे उस केसेस में ये इससे भी एल्डिहाइड का फॉर्मेशन कराएगा। कैसे एल्डिहाइड का फॉर्मेशन कराएगा, इस पूरे बॉन्ड्स को ये ऐसे ब्रेक करेगा, इधर एच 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 को आके अटैच करा देगा और अमोनिया के फॉर्म में उसे बाहर, और इधर बना देगा एल्डिहाइड, बेंजाल्डिहाइड का फॉर्मेशन कराएगा ऐसे, C H O benzaldehyde plus N H three, N H three तो अपने आप में स्टेबल है इसलिए यही रिएक्शन से बाहर हो जाता है। तो ये चीज़ें इसके ब्रेन में रखने वाली चीज़ है। जैसे थोड़ी देर पहले हमने एक और रिड्यूसिंग एजेंट पढ़ा था जो किस पे डिपेंड कर रहा था, पीएच वैल्यू पे। पीएच वैल्यू पे हम ज़्यादा रखते थे तो वो अलग टाइप की प्रॉपर्टी शो कर रहा था, पीएच वैल्यू को कम रखने से अलग टाइप का प्रॉपर्टी शो रख रहा था। ये किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे। टेम्परेचर को आपने कम कर दिया तो ये ना सी डबल बॉन्ड ओ वाला जो बॉन्ड है उसको रिड्यूस नहीं करा पा रहा है, उसको उसी फॉर्म में रख रहा है, इसलिए एल्डिहाइड को फॉर्म कर रहा है। इतना चीज़ समझ आता है आपको। एल्डिहाइड और कीटोन से तो अल्कोहल बना देता है, बट एस्टर से, एसिड हैलाइड से, अमाइड से एंड साइनाइड से ये किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, एल्डिहाइड का, और इसके साथ साथ आपका कोई भी ग्रुप लगा देगा आगे एज ए साइड प्रोडक्ट। अभी इसके दो तीन क्वेश्चन करके देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन है जिसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, जैसे और ब्रेन में आपके ये चीज़ें एकदम फिट हो जाए कि ये कराता क्या है, है ना। DIBAL Reducing Agent है तो नो डाउट रिडक्शन ही कराएगा, पर थोड़ी देर पहले हमने देखा ये टेम्परेचर बेस्ड है तो टेम्परेचर बेसिस पे वो रिडक्शन को कराता है। सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसमें मैंने दे रखा है cyclic ester group. Cyclic ester group को आप लैक्टम भी बोलते हैं, तो इसको कैसे रिडक्शन कराता है ना। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि अगर टेम्परेचर उसमें मेंशन है, टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा लो है, minus seventy eight degree Celsius temperature दे रखा है, इस कंडीशंस में ये अल्कोहल का फॉर्मेशन नहीं करेगा, एस्टर से अल्कोहल नहीं बनाता, ये एस्टर से एल्डिहाइड का फॉर्मेशन करता है। तो जस्ट आप एल्डिहाइड बनाइए, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये पूरा बॉन्ड ब्रेक होकर के ये एक हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच करवाएगा और एक हाइड्रोजन को यहाँ पे अटैच करवाएगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट कैसे बनने वाला है हमारा, अभी तो बॉन्ड ब्रेक हो गया तो साइक्लिक रहेगा नहीं ये रिएक्शन, ये जो है वो प्रोडक्ट में अब साइक्लिक नहीं रहेगा। और यहाँ पे ये रिडक्शन कर दिया है तो ये C double one O H एक यहाँ पे बन जाएगा, एक एच यहाँ पे और एक एच इस हाइड्रोजन ऑक्सीजन के पास आके अटैच हो जाएगा। तो आपको चीज़ें समझ आता है, एक बार एल्डिहाइड और साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में ये अल्कोहल का फॉर्मेशन करेगा, ये चीज़ें हैं, ठीक है। सेम चीज़ें यहाँ पे दे रखा है, ये रिंग है आपका। ऐसे कभी भी ना रिएक्शन क्वेश्चन में इसी टाइप का बड़ा बड़ा सा रिंग दे तो आपको कंफ्यूज नहीं होता है कि क्या कराना क्या है। आपको तो समझ ही आ रहा है कि जो एरोमेटिक रिंग है उसको तो ये टच नहीं करता, तो किस पर रिडक्शन करानी है बेसिकली जो दे रखा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एस्टर है, अभी भी एस्टर है तो एस्टर को रिडक्शन कराएगा। यहाँ से आप बॉन्ड ब्रेक कीजिए, ये कार्बन है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन अटैच कराएगा लाके और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, तो ये बन गया आपका रिएक्शन। अब मैंने दे रखा है साइनाइड ग्रुप, साइनाइड ग्रुप में भी आपने देखा था कि प्राइमरी अमीन का फॉर्मेशन नहीं होता था। हाँ, अगर यहीं पे आपका टेम्परेचर ना मेंशन हो तो ये प्राइमरी अमीन को ही फॉर्म करेगा रिड्यूस करके, बट टेम्परेचर दिया गया है, लो टेम्परेचर में है, इस कंडीशंस में ये उसको भी रिड्यूस करके पूरा अमोनिया को बाहर कर देता है और यहाँ पे एल्डिहाइड का फॉर्मेशन कराता है, एल्डिहाइड प्लस NH3, ऐसे इसको पूरा बाहर कर देता है। यहाँ से ट्रिपल बॉन्ड बनाएंगे, इस पूरे बॉन्ड्स को ब्रेक करके हाइड्रोजन अटैच करके ये प्रोडक्ट को फॉर्मेशन करता है। तो ये सब तो वही से इन्फॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन थे जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। एक चीज़ और है इसका वर्क जो आपको लर्न करनी है, एक तो टेम्परेचर डिपेंडेंट था वो तो था ही, इसके बाद अगर आपको एल्काइन दे रखा है, है ना, एल्काइन मतलब ट्रिपल बॉन्ड एल्काइन दे रखा है, उसमें भी एल्काइन के जो बॉन्ड्स है उसको ये रिडक्शन करा सकता है। और जब ये रिड्यूस कराएगा तो किस टाइप के एल्कीन का फॉर्मेशन करेगा। एल्कीन बेसिकली अगर मैं ज्योमेट्री ज्योमेट्रिकली आइसोमर्स की बात करूँ तो एल्कीन जो है वो टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है सीस एल्कीन और एक होता है ट्रांस एल्कीन। सीस एल्कीन जिसमें दो बल्कि ग्रुप को आप एक साइड रखोगे, ट्रांस एल्कीन जिसमें आप दोनों को अपोजिट 180 की डिग्रीज पे रखोगे। तो ये किस टाइप के एल्कीन का फॉर्मेशन करेगा सोच के देखेंगे। तो देखो अभी होता क्या है, ये इस बॉन्ड को ब्रेक करता है क्योंकि इसको क्या कराना है, रिडक्शन कराना है, तो इस पाई बॉन्ड को ये ब्रेक करता है, एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे जाएगा, ऐसा ही होगा। तो बनता है मेरे पास एल्कीन, और ये जो एल्कीन बना है वो एल्कीन पॉसिबिलिटीज़ है कि एक बार क्या हो, बल्कि ग्रुप ऐसे हो, एक साइड पे बल्कि ग्रुप हो, एक कंडीशन में आप ऐसे लगा सकते हैं इसको, ये जो डबल बॉन्ड है ये एक लंबा वाला चैन हो गया डबल बॉन्ड के साथ, और एक बार इधर वाला चैन, यहाँ पे एक बार हाइड्रोजन आके अटैच हो जाए, यहाँ पे आके अटैच हो जाए, एक पॉसिबिलिटीज़ ये है। चलो जैसा है वैसे बनाएंगे तो आपको समझ आएगा कि क्या अलग है, कुछ नहीं, ठीक है। तो ये वाला क्या बोलते हैं साइड्स पे, इस टाइप के ग्रुप को आप क्या बोलते हैं, बेसिकली सीस फॉर्म। तो एक तो ये सीस एल्कीन का फॉर्मेशन हुआ, और एक बार ये बन सकता था और ट्रांस भी बन सकता था। ट्रांस मतलब ये जो हाइड्रोजन अटैच है वो अपोजिट साइड्स में हो, जैसे एक बार बल्कि ग्रुप के अपोजिट में दोनों बल्कि ग्रुप एक दूसरे से 180 पे प्रेजेंट हो जाए। ये अपना एल्कीन बनाया, एक बार एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक बार एक हाइड्रोजन यहाँ पे, ये वाला जो बल्कि ग्रुप है वो यहाँ पे अटैच हो गया और ये वाला बल्कि ग्रुप इधर, तो इस फॉर्म को आप बोलोगे ट्रांसफॉर्म। तो ये चीज़ें आपको लर्न करनी होंगी कि in the presence of DIBAL कभी भी एल्काइन का जब आप रिडक्शन कराते हैं तो only and only cis alkene का फॉर्मेशन होता है। तो ये एक अच्छा एप्लीकेशन है इसका। अगर हमें सीस एल्कीन प्रिपेयर करनी हो एल्काइन से, सीस एल्कीन को बनाना हो एल्काइन से, उस कंडीशन में आप किसका यूज़ करोगे, DIBAL का, इट लो टेम्परेचर। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके एप्लीकेशन। यहाँ से हमारा जितना भी टाइप्स का हमको बेसिकली यूज़ करनी होती है, कौन सा nucleophilic hydride transfer reducing agent, वो कंप्लीट हो जाता है। आपने बहुत सारे टाइप्स पढ़े, मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया, एल्यूमिनियम, Lithium Aluminium Hydride पढ़ाया, सोडियम बोरोहाइड्राइड पढ़े हम, sodium borohydride in the presence of cerium atom, ये भी पढ़ा था हमने, सेरियम आयन थ्री प्लस आयन के प्रेजेंस में। फिर मैंने आज ही आपको पढ़ा दिया था क्या, sodium cyanoborohydride, red aluminium, red aluminium के साथ साथ आपका ये हो गया था DIBAL. इतने टाइप के रिड्यूसिंग एजेंट हमने कर लिया है। अब ना एक दो हम उसके मैकेनिज्म पढ़ लेंगे जिसको आप बोलते हो क्या, electrophilic hydride transfer reducing agent. Hi everyone, welcome to SP chemistry classes. अभी हमारा रिड्यूसिंग रिएजेंट वाला जो सीरीज चल रहा है उसमें मैंने ऑलरेडी आपको सारे ही रिड्यूसिंग एजेंट जो कैसे टाइप के होते हैं, nucleophilic hydride transfer reducing agent, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। एंड फर्स्ट वीडियो में आपको मैंने क्लासीफाई किया था रिएजेंट का कि रिएजेंट जो होते हैं उसको बेसिकली थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं। पहला होता है रिड्यूसिंग एजेंट जिसकी स्टडी करनी है हमको, फिर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और फिर एक मेटल वाला रिड्यूसिंग एजेंट, है ना। पर मैंने स्टार्ट क्या किया है अभी, रिड्यूसिंग एजेंट। रिड्यूसिंग एजेंट जो है वो टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है nucleophilic hydride transfer reducing agent और एक जो होता है वो है क्या, electrophilic hydride transfer reducing agent. जब मैंने आपको nucleophilic hydride transfer reducing agent समझाया था, वहाँ पे उसके मैकेनिज्म बताए थे कि कैसे यहाँ पे जो हमारा हाइड्रोजन है वो आता है एज ए न्यूक्लियोफाइल, यहाँ पे जो रिएजेंट है वो हाइड्रोजन को एज ए न्यूक्लियोफाइल ट्रांसफर करते हैं और क्योंकि वो एज ए न्यूक्लियोफाइल होता है इसलिए वो आके डायरेक्ट कार्बन सेंटर से अटैक करता है, ठीक है। अभी इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ electrophilic electrophilic hydride transfer reducing agent. इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे एल्यूमिनियम हाइड्राइड।
अब आप इसके मैकेनिज्म को जब समझोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि क्यों हम ये टर्म यूज़ कर रहे हैं कि ये कैसा रिएजेंट है, इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएजेंट है। देखो मैकेनिज्म आपको एक्सप्लेन करती हूँ, मैकेनिज्म समझना ज़रूरी है, इसी से आपको ब्रेन में ये चीज़ें क्लियर रहेगा कि हाइड्रोजन किस फॉर्म में और किस रिएजेंट का बिहेवियर कैसा होता है, किस किस टाइप का प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, यहाँ पे आप एक बार इस रिएजेंट की प्रॉपर्टी देखो अपने आप में थोड़ा सा। ये जो रिएजेंट हमने लिख रखा है वो क्या है, एल्यूमिनियम हाइड्राइड। एल्यूमिनियम हाइड्राइड है। आप इसमें अगर इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं तो ये कितने इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है ये, सिक्स इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, मतलब आप बोल सकते हो इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है। जो सिक्स इलेक्ट्रॉन स्पीसीज होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, उसको आप और क्या बोलते हैं, लुईस एसिड। तो अभी देख के समझ आता है कि ये as a Lewis acid work कर रहे हैं। लुईस एसिड को चाहिए क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स, है ना, और ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो आप इसे क्या इलेक्ट्रोफाइल भी बोल सकते हैं। ये अपने आप में अभी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है इसलिए ये इलेक्ट्रोफाइल है। तो ये कहाँ पे अटैक करेगा, पहले वाले जो मैकेनिज्म है उसमें पहले अटैक कहाँ पे होता था, किसी कार्बन सेंटर पे होता था, क्योंकि वही पॉजिटिव चार्ज होता था, है ना। पर यहाँ पे आप अगर देखें तो यहाँ पे ऑक्सीजन है और कार्बन, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर्स इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है। ये इलेक्ट्रोफाइल के जैसे आएगा, अटैक करेगा, और अगर ये इलेक्ट्रोफाइल है तो ये अटैक कहाँ पे करेगा, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर पे जाके फर्स्ट स्टेप में ये अटैक कर देता है। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाके अटैक किया, एक नया ही स्ट्रक्चर्स फॉर्म होता है हमारे पास। अब यहाँ पे आपको क्या चीज़ समझ आ रहा है, क्या चीज़ देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो ऑक्सीजन है उसने अब थ्री बॉन्ड्स बना रखे हैं, है ना। जैसे ही वो इस इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर से अटैक किया, वैसे ही यहाँ पे ऑक्सीजन ने बना लिए थ्री बॉन्ड्स। ऑक्सीजन की बॉन्डिंग कैपेसिटी कितनी होती है, टू बॉन्ड्स बनाने की, इसने एक एक्स्ट्रा बॉन्ड बना लिया है, इस पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब आप एक बार सोच के देखिए कि ऑक्सीजन जो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है वो अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज होल्ड करके रख सकता है क्या? पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम अपने ऊपर हमेशा नेगेटिव चार्ज को होल्ड करके रखते हैं। पॉजिटिव चार्ज आते ही वो जैसे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, अनस्टेबिलिटी दिखाते हैं कि नहीं मैं तो बहुत इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स हूँ, मैं किसी पॉजिटिव चार्ज को अपने ऊपर नहीं रख सकता। ऐसे कंडीशंस में ये क्या करेगा, यहाँ से हाइड्रोजन को अपने पास ऐसे अटैच करवाएगा और ये बॉन्ड, बॉन्ड जाएगा इधर, यहाँ पे फिर से एक हाइड्रोजन जो है वो आके अटैच हो जाएंगे, ठीक है। इन दिस केसेस, सॉरी, ये हाइड्रोजन इस केसेस में ये क्या करेगा, ये ऑक्सीजन इस पॉजिटिव चार्ज को हटाने के लिए, इस केसेस में ये हाइड्रो, ये जो ऑक्सीजन है वो अपना पॉजिटिव चार्ज को हटाने के लिए यहाँ के मल्टीपल बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन्स को लेगा।
इलेक्ट्रॉन ले लिया मल्टीपल बॉन्ड से, तो ये क्या हो जाता है, आप ये कार्बन जो है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो अब आके हाइड्राइड जो है वो यहाँ से अटैच हो जाएगा, अपना इलेक्ट्रॉन लेके निकल के यहाँ से अटैच हो जाएगा। इतनी चीज़ें समझ आता है। ये होता है आपका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, इसको मैंने बोल दिया है K one step. K one step है। अब ये रिडक्शन कैसे हुआ देखो, रिडक्शन तो करा ही दिया कार्बोनिल ग्रुप से, इस टाइप का ग्रुप बना दिया है। ये वही कार्बन है जिस पे आके हाइड्रोजन अटैच हुआ, हाइड्रोजन अटैच हुआ है और ये जो ऑक्सीजन है वहाँ से एल्यूमिनियम हाइड्राइड। इतनी चीज़ें समझ आता है। अब अभी भी इस एल्यूमिनियम हाइड्राइड के पास दो हाइड्रोजन ग्रुप है, तो ये दो बार और रिडक्शन कंटिन्यूसली करा सकता है, ठीक है। कंप्लीट रिडक्शन अगर मैं बात करूँ तो, तो मैंने अब नेक्स्ट स्टेप में क्या किया है, सेकेंड मॉलिक्यूल ले लिया, सीओ का सेकेंड मॉलिक्यूल लिया, यहाँ पे आप लिख लीजिए के टू रिएक्शन। जैसे ही सेकेंड मॉलिक्यूल लिया, सेम सेम प्रोसीजर होगी, अभी भी सेम ही केस होगा। क्या होगा, ये जो हमारे पास ये जो एल्यूमिनियम है वो अभी भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी के कारण से ये आके सबसे पहले यहीं पे अटैक करेगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच है, और आके अटैक करके कुछ ऐसे अरेंज हो जाएगा। ये वाला कार्बोनिल ग्रुप आके यहाँ से अटैच हो गया। फिर थोड़ी देर बाद ये जो हमारा हाइड्रोजन है वो जाके इस कार्बन पे अटैक करेगा और यहाँ से इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज को ख़त्म करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब फिर से ये जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पे जाएगा, इसको रिड्यूस करेगा और मल्टीपल बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन मूव करके इस ऑक्सीजन पे आ जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन अभी भी कैसा हो गया था, पॉजिटिव चार्ज हो गया था। तो ये तो हो गया एक फिर से रिएक्शंस और हमारे पास इसका फॉर्मेशन हो जाता है। फर्दर एक कार्बोनिल ग्रुप को अभी भी ये रिड्यूस कर सकता है क्योंकि अभी भी इसके पास एक हाइड्रोजन बचे हुए हैं। तो मैंने ले लिया क्या, के थ्री रिएक्शन, और इस रिएक्शंस में फिर से सेम रिएक्शन होगा और आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास थ्री यानी कार्बोनिल ग्रुप से सीधा अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है और हमारे पास ये जो ग्रुप है वो अलग से बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो ये तो बन गया आपका प्रोडक्ट जो आपको बनाना था। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे रिडक्शंस की प्रोसीजर होती है, पर अब रिडक्शन जो है वो कैसे होता है, मतलब फर्स्ट स्टेप में पहले अटैक कौन करता है, इलेक्ट्रोफाइल। ये reagent as a electrophile attack करता है, इसलिए इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएक्शन। इतनी चीज़ें हमें समझ आ गया, ठीक है। अब देख लेते हैं जैसे बाकी सबका एप्लीकेशन हम एकदम वन लाइन्स में लर्न करते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसके एप्लीकेशन की मैं बात करूँ तो एप्लीकेशन वही है, एसिड, एल्डिहाइड, जितने भी C O double C double bond O वाला ग्रुप है, एसिड हो गया, एल्डिहाइड हो गया, कीटोन हो गया, एसिड हैलाइड हो गया, एस्टर ग्रुप हो गया, एस्टर एनहाइड्राइड, एपॉक्साइड रिंग, ये सारे के सारे को ये जो हमारा रिएजेंट है वो क्या करेगा, अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। जैसे बाकी सबका पढ़ा था बिल्कुल वैसे ही लिस्ट बना लीजिए आप, बहुत शॉर्टकट हो जाने वाला है। मतलब ये कुछ भी दे रखा है और उसके साथ में आपको लगा के दे देता है क्या, इन सबके रिएक्शन वो लगा करा देता है ए एल एच थ्री से, तो ये एक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएक्शन ही होगा, रिडक्शन ही होगा और अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाता है। वहीं पे मल्टीपल बॉन्ड्स वाले जैसे साइनाइड ले लिया, इमाइड ले लिया या इनामाइंस ले लिए, अमाइड ले लिए। अमाइड, अमाइड क्या होता है? C double bond O N H two, ये होता है आपका अमाइड। साइनाइड क्या होता है? सी ट्रिपल बॉन्ड एन। तो ये सारे जो ग्रुप होते हैं उसको भी ये अमीन में कन्वर्ट करा देता है, ठीक है। तो ये तो हो गया इनके बेसिक एप्लीकेशन। एक दो रिएक्शन करके देखिए, फिर ये सीधे से लर्न हो जाने वाला है। जैसे मैंने यहाँ पे दे रखा है रिएक्शन, यहाँ पे एक अल्कोहल ग्रुप भी है और साथ ही कार्बोनिल ग्रुप है, यहाँ पे एक ब्रोमीन ग्रुप है और ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है। जैसे ही आपको ए एल एच थ्री लगा के देता है, सीधे प्रोडक्ट बनाओ, ये इसको रिड्यूस करा देगा और रिडक्शंस के बाद फिर प्रोडक्ट क्या बनाएगा, ये कीटोन को चेंज कर देता है। कीटोन को चेंज कर देता है किस में? अल्कोहल में। तो बस आप कीटोन को चेंज कर दीजिए अल्कोहल में, मतलब एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, यहाँ पे एक हाइड्रोजन लग जाएगा ऐसे। तो ये बन गया आपका प्रोडक्ट। एक दो और क्वेश्चन करके देखते हैं प्रैक्टिस, जिससे ये क्लियर हो जाएगा और ये वाला रिड्यूसिंग एजेंट भी आपका कंप्लीट हो जाने वाला है, ठीक है। एल्यूमिनियम हाइड्राइड्स के लिए कुछ रिएक्शंस लिख रखे हैं, इसमें हम थोड़े से कंपेरेटिवली स्टडी करेंगे। ये आपका न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएक्शंस कराता है, आपको याद है ये मैंने कराया है प्रीवियस वीडियो में। क्या है ये? Lithium Aluminium Hydride, और यहाँ पे हमने ले लिया ओनली एल्यूमिनियम हाइड्राइड, है ना। दोनों का कंपैरिजन करेंगे कि वो कौन कौन से कंडीशन को रिड्यूस कराएगा। मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है जिसमें मैंने एक हेलोजन ग्रुप है और एक आपका कोई कार्बोनिल ग्रुप है। यहाँ पे क्या दे रखा है, ये क्या कौन सा ग्रुप है? Ester group. तो बस आप इसको रिड्यूस कराने की ट्राई करो। जब आप Lithium Aluminium Hydride की बात करते हैं तो Lithium Aluminium Hydride एस्टर को कन्वर्ट कर देता है अल्कोहल में, और साथ ही साथ ये जो हमारे हेलोजन ग्रुप है उसको भी हटा के एच उसके साथ सब्सटीट्यूट कर देता है, ठीक है। तो इस केसेस में जब आप इसमें लेते हैं क्या एल्यूमिनियम, Lithium Aluminium Hydride, तो इसका प्रोडक्ट कुछ ऐसे बनेगा, ये है आपका, और यहाँ पे है एस्टर। इसे ओपन करके लिखो तो ज़्यादा समझ आ सकता है। C double bond O O E T, ये है आपका एस्टर ग्रुप, ठीक है। एस्टर ग्रुप को ये कन्वर्ट कर देता है किसमें? अल्कोहल ग्रुप में। तो सीधे से आप अल्कोहल बना दीजिए ओ एच, ये तो बनाएगा ही बनाएगा प्रोडक्ट में, साथ ही इसके साथ जो बी आर अटैच है उसको भी सब्सटीट्यूट करके हाइड्रोजन लगा देता है। पर इसके केसेस में हमने ऐसा कोई भी रिएक्शन नहीं पढ़ा जिसमें वो हाईलाइट को भी चेंज कर दे, है ना, हाईलाइट को चेंज करके हाइड्रोकार्बन्स में कन्वर्ट कर दे, ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा था। तो ये बेसिकली ओनली क्या करेगा आपका, ये जो एस्टर ग्रुप है उसको रिड्यूस कराएगा, और एस्टर को रिड्यूस करा के क्या बना देता है? अल्कोहल बनाता है। ये बी आर वैसे के वैसे रहेगा। तो ये थोड़ा सा कंप्लीटली स्टडी करो जिससे ब्रेन में ये चीज़ें ईजी वे में जाएगा, ठीक है, कि हमें क्या कराना है। ये अगर दिया है तो फिर कैसे रिडक्शन करानी है, और ये दिया है तो किस टाइप का प्रोडक्ट बनेगा। उसके बाद फिर से मैंने क्या दिया है, हमने कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स में कार्बोनिल ग्रुप रखे हैं। यहाँ पे एक कार्बोनिल ग्रुप है, ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है, और एक कॉन्जुगेटेड कंडीशंस में इसके कॉन्जुगेशन में क्या है, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड। अब रिडक्शन तो दोनों का ही हो सकता है, पॉसिबल है। यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन आके अटैच हो जाए, ये भी पॉसिबल है, और यहाँ पे भी हाइड्रोजन आके अटैच हो जाए, रिडक्शन तो दोनों का पॉसिबल है। कौन कौन सा ऐसा रिएजेंट है जो इसको रिड्यूस कराएगा और कौन कौन सा रिएजेंट है जो इसको रिड्यूस कराएगा, तो वो मैंने कंप्लीटली लिख रखा है।
अगर आप क्या करते हो, एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लिया या lithium aluminium hydride, sodium borohydride, तो इस टाइप के जो रिड्यूसिंग एजेंट है वो कहाँ पे अटैक करते हैं, वो कार्बोनिल ग्रुप में अटैक करते हैं, उसी को ही रिड्यूस करेंगे, ठीक है, उसी को रिड्यूस करेंगे, डबल बॉन्ड में रिडक्शन नहीं कराते। तो इन दिस केसेस ये थ्री रिएजेंट आपको दे रखा है और कुछ ऐसा है कॉन्जुगेशन में डबल बॉन्ड एंड कीटोन, तो इस केसेस में आप only and only ketone group को ही रिड्यूस कराएंगे, डबल बॉन्ड को टच नहीं करोगे, डबल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं होगा। यहाँ पे रिडक्शन होगा और ओ एच का फॉर्मेशन हो जाएगा, जहाँ पे ओ है वहाँ पे एच और ये वाले हाइड्रोजन पे भी एच, तो ये वाला प्रोडक्ट जो है फॉर्म होता है। लेकिन इसके साथ ही आपको दे रखा है कि Wolff Kishner reagent, Wolff Kishner reagent दे रखे हैं, या फिर जिंक मरकरी के साथ में एच सी एल दे रखा है, सोडियम के साथ में लिथियम, सोडियम और लिथियम के प्रेजेंस दे रखा है, किसके प्रेजेंस में, लिक्विड अमोनिया के प्रेजेंस में। कोई मेटल है जो लिक्विड अमोनिया के प्रेजेंस में, कौन सा रिएक्शन है ये, metal in the presence of liquid ammonia reduction कराता है, और ये कौन सा रिडक्शन बोलते हैं इसको, बर्च रिडक्शन रिएक्शन। इंपॉर्टेंट है ये भी, ये बर्च रिडक्शन रिएक्शन है, तो बर्च रिडक्शन रिएक्शंस के लिए भी वो किसको रिड्यूस करेगा वो मैं बताऊंगी अभी। और एक है आपका रेड एल्यूमिनियम। तो जब आपके पास इस टाइप के रिएजेंट रहेंगे उस केसेस में वो कार्बोनिल ग्रुप को रिडक्शन नहीं करता, इस केसेस में रिडक्शन होगा डबल बॉन्ड्स का, ये डबल बॉन्ड्स को रिड्यूस करा देता है, दो हाइड्रोजन को अटैच करा देगा, बाकी कार्बोनिल ग्रुप वैसे के वैसे रहेंगे, उसको टच नहीं करेगा। तो बेटे थोड़ा सा ना कंपेयर करते हुए पढ़ो, क्योंकि मैंने इतने सारे रिड्यूसिंग एजेंट आपको ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं, तो आपका ब्रेन ये ऐसा वर्क करने लगा है, तो आप थोड़ा सा कंपेयर करके स्टडी कर सकते हैं कि ये ये रिएजेंट प्रेजेंट है तो वो कार्बोनिल ग्रुप को रिड्यूस कराएगा, और हमारे पास डबल बॉन्ड वाले प्रेजेंट है तो वो डबल बॉन्ड्स को ही रिड्यूस कराएगा, कार्बोनिल ग्रुप को टच नहीं करेगा, ठीक है। अब इन क्वेश्चन को करने के बाद ये तो बहुत, बहुत ही ईजी हो जाता है। आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि कोई साइनाइड ग्रुप है तो साइनाइड को वो कन्वर्ट कर देता है अमीन में, तो बस यहाँ पे इसको तो वैसे के वैसे रखेगा, ये डबल बॉन्ड को टच नहीं करेगा, डायरेक्ट आगे जाके ये, ये वाले ग्रुप में ऐसे double bond N H two N H पहले ये कराएगा और फर्दर इसको प्राइमरी एमीन में कन्वर्ट कर देगा। इसी में ही रिएक्शंस करा के C H two single bond N H two, तो ये आपका प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन करता है एज अ प्रोडक्ट। ये चीज़ें समझ आता है? ये आप खुद से ट्राई कीजिए और ट्राई करके कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि इसमें किस टाइप का प्रोडक्ट बनने वाला है, ठीक है। ये क्या दे रखा है मैंने और किस टाइप का प्रोडक्ट इसमें बनेगा। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है aluminium hydride as a reducing agent. आपको मैकेनिज्म से एक चीज़ क्लियर होता है कि ये कैसा रिड्यूसिंग एजेंट है, electrophilic hydride transfer reducing agent है। इसमें पहले वो एज ए इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है किसी भी कार्बोनिल कार्बन ग्रुप पे, कार्बोनिल ग्रुप पे।
बोरेन, बोरेन भी एक हाइड्राइड ट्रांसफर रिड्यूसिंग एजेंट है जो as a nucleophile hydride transfer reducing agent का वर्क करेगा। बोरेन की भी अगर मैं बात करूँ तो इसके छोटे थोड़ा सा स्ट्रक्चर पे बात करते हैं। बोरेन बी एच एच एच, ये डाइमर के फॉर्म में प्रेजेंट होता है क्योंकि ये अपने आप में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी कैसे आप फाइंड आउट करते हैं? ये बोरान है, बोरान का अपने आप में कितना होता है, थ्री, इसका वैलेंसी है और इसने थ्री बॉन्ड्स बना रखे हैं, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है सिक्स, सिक्स इलेक्ट्रॉन है। इससे एक चीज़ समझ आता है, इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। ये अपने आप में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है, मतलब लुईस एसिड के जैसा वर्क करेगा। और जैसे थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको मैकेनिज्म बताया था किसका, एल्यूमिनियम हाइड्राइड का, वैसे ही ये वर्क करता है। ये फ्री फॉर्म में प्रेजेंट नहीं होता, आपने बेसिक्स इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रखा है डाइबोरेन, डाइबोरेन के फॉर्म में ही ये प्रेजेंट होगा, मतलब बी एच थ्री के फॉर्म में ये कभी भी नहीं दिखता, ये प्रेजेंट होता है बी टू एच सिक्स के फॉर्म में। तो वो चीज़ें मैंने लिख रखा है ऊपर, it is a gaseous system. ये इसका एग्जिस्टेंस है in the form of dimer, ये बी टू एच सिक्स के फॉर्म में ही प्रेजेंस होगा। अब बस इसकी प्रिपरेशन देखते हैं कि इसको कैसे प्रिपेयर किया जाता है बोरेन को, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है इसका प्रिपरेशन। फिर सीधे से इसके एप्लीकेशन में आ जाएंगे, है ना, क्योंकि हमें रिड्यूसिंग एजेंट में बेसिकली उसके एप्लीकेशंस को ही फोकस करना है कि वो कैसे वर्क करता है और किसको किसको रिडक्शन करा सकता है। बात करें प्रिपरेशन की, तो प्रिपरेशन करते समय सोडियम बोरोहाइड्राइड से आप बोरेन को फॉर्म कर सकते हैं। सोडियम बोरोहाइड्राइड की रिएक्शन करा दीजिए, सोडियम बोरोहाइड्राइड की रिएक्शन करा दी जाती है बी एफ थ्री से। B F three, B F three Lewis acid के जैसा बिहेव करेगा, तो यहाँ पे ये करता क्या है, ये अपना फ्लोराइड इसको दे करके हाइड्रोजन लेके फॉर्म करेगा। कैसे, B two H six, B two H six का फॉर्म करेगा और इसके साथ ही फॉर्म हो जाएगा N A, N A B F four, N A B F four. इसकी स्ट्रक्चर समझ पा रहे हैं, हमारे पास बी है जिसने फोर फ्लोराइड से रिएक्शंस कर रखा है ऐसे। अब क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा इसलिए यहाँ पे N A as a positive इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए आता है, ठीक है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में। तो एक इसका फॉर्मेशन होगा साइड प्रोडक्ट के लिए और हमारा बोरेन बन जाता है, ठीक है। इसके साथ ही इसकी रिएक्शंस आप लिथियम, लिथियम हाइड्राइड से भी करा सकते हैं। लिथियम हाइड्राइड से डायरेक्ट रिएक्शंस करा के भी बोरेन का फॉर्मेशन किया जा सकता है। और साथ ही लिथियम, लिथियम आ जाएगा आपका, बोरोहाइड्राइड बन सकता है, लिथियम बोरोहाइड्राइड। तो ये दो प्रोसीजर है जिससे आप फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया इसका प्रिपरेशन। प्रिपरेशन के साथ ही अगर मैं स्ट्रक्चर्स की बात करूँ तो डाइबोरेन का स्ट्रक्चर आपको थोड़े से नॉलेज में होगा, इसलिए स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। डाइबोरेन, डाइबोरेन में ये जो दो बोरॉन होता है, ये दो बोरॉन स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे बोरॉन होंगे दो, और ये जो दोनों ही बोरॉन है वो एक एक हाइड्रोजन से अटैच होगा।
ऐसे, और ये एक हाइड्रोजन के साथ बाय बनाना बॉन्ड अटैच होता है, इसको बोलते हैं ब्रिज बॉन्ड और बनाना बॉन्ड, ऐसे। इससे दोनों की ही इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी जो है वो फुलफिल हो जाता है। इसको आप बोलते हो ना बनाना बॉन्ड, जैसे बनाना बॉन्ड्स बना करके ये अटैच होता है इस हाइड्रोजन के साथ, इस हाइड्रोजन के साथ इनके दोनों के ही ऑर्बिटल जो है वो पार्टिसिपेट कराते हैं, बनाना बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। ये दोनों बनाना बॉन्ड्स होंगे और साथ ही आपके नॉर्मल हाइड्रोजन करके इसकी स्ट्रक्चर्स होती है। मेन जो हम लोग को पढ़नी है वो है इसकी रिडक्शन प्रॉपर्टी। ये रिडक्शन कैसे कराता है, बोरॉन के स्ट्रक्चर अलग से वीडियोस में पढ़ेंगे, ये हमारे मेन ग्रुप के जो सीरीज आएंगी उनमें आपको डिटेल में समझाऊंगी, ठीक है। बोरेन, कंप्लीट बोरेन के बारे में पढ़ेंगे, इसमें क्लोजोबोरेन, नीजोबोरेन, सारा चीज़ें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है CSIR NET के लिए वो अलग से पढ़ेंगे। अभी हमारा फोकस होना चाहिए रिडक्शन में। ये रिडक्शन कैसे कराता है, इसमें भी हाइड्रोजन है तो नो डाउट ये हाइड्रोजन डोनेट करके रिडक्शन कराएगा। ये किस टाइप का रिड्यूसिंग एजेंट है आपको लर्न रखनी है, ये है आपका electrophilic, electrophilic hydride transfer reducing agent. Reduction की बात करें तो एसिड को, एल्कीन को, एल्कीन को भी ये रिड्यूस कराता है, एसिड को कराएगा, एल्कीन को कराएगा, एल्काइन को कराता है, एनहाइड्राइड को, एपॉक्साइड को और एक्स्टर, इन सारे ही ग्रुप को ये रिडक्शन कराता है। जो एसिड है, एसिड है, एस्टर है, एपॉक्साइड है, इनको ये अल्कोहल में चेंज करेगा। और साथ ही एल्कीन, एल्काइन, एल्कीन का मतलब क्या है, carbon carbon double bond, alkyne carbon carbon triple bond, इनमें हाइड्राइड ट्रांसफर करा के उसको एल्केन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। साइनाइड एंड नाइट्राइड है उसको अमीन में कन्वर्ट करेगा, अमाइन और साइनाइड को अमीन में कन्वर्ट करता है। और भी बाकी ग्रुप नहीं लिख रही हूँ मैं, मतलब उसके साथ वो रिएक्शन नहीं देगा, तो इसलिए मैंने उसे एक अलग से ब्रैकेट्स में लिख रखा है। यहाँ पे एसिड हाइड्राइड ले लो आप, एसिड हाइड्राइड ले लिया, या फिर आपने एसिड हैलाइड, सॉरी, उसके साथ ही आपने नाइट्रो ग्रुप लिया है, या फिर कार्बन के साथ अटैच कोई हेलोजन ग्रुप है, कार्बन के साथ अटैच कोई लिविंग ग्रुप है OTS, तो इनसे ये कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा, इसमें किसी भी टाइप का हाइड्राइड ट्रांसफ़र नहीं होगा और इसको रिड्यूस रिडक्शन नहीं करा सकता। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाता है इसके लिए कि ये सबको रिड्यूस नहीं करा रहा है। जब बाकी में हम लोग एसिड हैलाइड्स को भी लेते थे उसकी भी रिडक्शन करा देता था, पर ये रिडक्शन नहीं कराता, ठीक है। अब बात करते हैं कि प्रेफरेंस किसको देगा रिडक्शन के समय में, ये प्रेफरेंस किसको देगा, किसको रिडक्शन कराता है। यहाँ पे मैंने एक रिएक्शन लिख रखे हैं, यहाँ पे आपको एक देख के समझ आ रहा है कि ये आपका एस्टर ग्रुप है, दिख रहा है ये चीज़ें, C C double bond O carbonyl group के साथ साथ ओ आर ग्रुप है ना, तो ये कौन सा ग्रुप है, एस्टर ग्रुप, एस्टर ग्रुप है। और ये वाला जो ग्रुप है, ये ग्रुप, ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बोनिल बोलो या कीटो ग्रुप बोलो, ठीक है, तो दोनों में प्रेफरेंस किसको देगा, किसको रिडक्शन कराएगा। अगर आपके क्वेश्चन में दोनों ही प्रेजेंट है, इस कंडीशन में इसका जो रिडक्शन पावर है वो कीटो को पहले करा देता है। यहाँ पे ये OH में कन्वर्ट कर देगा कीटो ग्रुप को, बाकी एज it is रहेगा, बाकी को ये टच नहीं करेगा। अगर यहाँ पे मैं Br लगा के दूँ तो Br Br के फॉर्म में ही रहेगा। मैंने पहले ही बता दिया था कार्बन कार्बन हेलोजन बॉन्ड को कोई चेंजेस नहीं करता, तो कार्बन हेलोजन बॉन्ड्स में कोई चेंजेस नहीं करेगा, बाकी चीज़ों को भी वैसे के वैसे रखेगा, एज it is, उसको इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक है, एस्टर को यहाँ पे रिडक्शन नहीं कराएगा, कीटो को कराएगा। ये प्रेफरेंस ऑर्डर है। एक दो और क्वेश्चन कराती हूँ, उससे क्लियर हो जाएगा आपको कि ये कैसे रिडक्शन कराता है, क्या क्या प्रोडक्ट ये फॉर्म कर सकता है। थोड़ी स्टीरियोकेमिस्ट्री की भी बात करें तो हमारे पास जैसे एक क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके गेट में बनते हैं। गेट का इस टाइप का फेवरेट क्वेश्चन होता है, तो गेट में इस टाइप का क्वेश्चन देगा स्टीरियोकेमिस्ट्री वाला। ये हाइड्रोजन है और यहाँ पे एक बल्कि ग्रुप को लगा के उसने दे रखा है C double bond O O H, carboxyl group को लगा के इसने दे रखा है। अब इसका रिडक्शन करा रहा है किसके प्रेजेंस में, डाइबोरेन, मतलब बोरेन के प्रेजेंस में इसकी रिडक्शन करा रहा है। जब भी बोरेन्स के प्रेजेंस में इसकी रिडक्शन कराता है तो यहाँ पे एक और भी सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं, T H F। THF आपको देगा ही देगा। अब इस कंडीशन में ये किसको रिड्यूस कराएगा, तो देखो ये हमारा कीटो ग्रुप है, बट आपको दिख रहा है ये एस्टर ग्रुप भी है, है ना, ये पूरे के पूरे लो तो ये एक एस्टर ग्रुप के जैसे बिहेव कर रहा है। और ये आपका कौन सा ग्रुप है, ये भी आपका ये ये एस्टर ग्रुप है और ये ईथर ग्रुप है। कितने सारे ग्रुप है जिसको वो रिडक्शन करा सकता है। यहाँ पे आप देखेंगे ये वाला जो पोर्शन है वो आपका ईथर ग्रुप है, ये वाला जो पोर्शन है वो आपका एस्टर ग्रुप है, एस्टर, और ये आपका नॉर्मल कार्बोक्सिलिक एसिड। तो इनमें किसको ज़्यादा ये प्रेफरेंस दे रहा है और किसको कैसे रिडक्शन करा रहा है, तो यहाँ पे इसको ही रिडक्शन कराएगा और इसको रिडक्शन करा के सीधा अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, क्योंकि ये ये वाला कार्बोनिल ग्रुप को। तो प्रोडक्ट क्या बनने वाला है हमारे पास, ये वैसे के वैसे रहेगा, ये भी ये चीज़ें ना थोड़ा सा लर्न करने वाला है, ब्रेन में रखने वाली चीज़ें हैं कि इनमें कोई चेंजेस नहीं आएगा। और स्टीरियोकेमिस्ट्री में चेंजेस आ सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि रिडक्शन तो इस कार्बोनिल ग्रुप के साथ हो रहा है, तो इसमें क्या चेंजेस आएगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आता, ये सीधा अल्कोहल बना देगा। ठीक है, तो इस टाइप के प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। ये इसके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन का तरीका हो गया और आपको सारे के सारे रिड्यूसिंग एजेंट एक ही साथ लर्न हो गया है। ठीक है, आपने कितने टाइप्स के रिड्यूसिंग एजेंट पढ़ लिए पूरे वीडियोस सीरीज में। आपने सबसे पहले पढ़ा nucleophilic hydride transfer reducing agent, जिसमें मैंने क्या क्या पढ़ाया था आपको, उसमें मैंने आपको पढ़ाया था lithium aluminium hydride, sodium borohydride, sodium borohydride in the presence of cerium ions कैसे बिहेव करता है, फिर sodium aluminium sodium borohydride in the presence of cyanide ion, और उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया था पढ़ाया था रेड फॉस्फोरस का क्या वर्क है, फिर हमने पढ़ा था DIBAL, DIBAL के बारे में भी बता दिया था, और इतने सारे आपने न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड ट्रांसफर रिएजेंट को कंप्लीट कर लिया है। बिल्कुल उसी सीक्वेंस में पढ़े थे कौन किसको रिडक्शन कराता है। साथ ही साथ हमने क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी की थी कंपेयर करते हुए, है ना, कि कब कौन सा रिडक्शन कराएंगे। अभी जो वीडियो मैंने बनाया वो दोनों ही आपके हाइड्राइड ट्रांसफर पे हो गया, एक बोरेन और एक आपका एल्यूमिनियम हाइड्राइड।